हे दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल देव जी के ट्रिक्स में तो चलते ही स्टार करते हैं यहाँ पर आपका पहरा प्रसंदिया गया है कि निमले लिखित में से कौन सा रात्री का परयावाची नहीं है रात्री का परयावाची नहीं है तो देख सकते हैं यहाँ पर रजनी यह रात्री का होता है विभावरी भी होता है और आपका निशी भी होता है लेकिन समीर पर्यावाची ये नहीं होता है समीर होता किसका पर्यावाची है याद रखेगा समीर पर्यावाची होता है आपके पवन वायू अनिल मारूत ठीके तो समीर की भी पर्यावाची आपको रट जाएंगी पवन वायू अनिल मारूत यह होती हैं आपके समीर की पर्यावाची next question दिया है मरगेंदर का पर्यावाची सब्द मरगेंदर का पर्यावाची और आपको अंसर याद दिख चुका है तो मरगेंदर का पर्यावाची सब्द होता है आपका क्या, यहाँ पर सारदूल होता है क्या होता है सारदुल अब सारदुल के भी आपके पर्यावाची होते हैं जैसे सिंग, ब्यागर, केसरी, म्रग, पती ठीके ये होते हैं आपके सारदुल के पर्यावाची अर्था सिंग, ब्यागर, केसरी, म्रग, पती ये होते हैं आपके सारदुल के पर्यावाची नेस कोर् तो ये एक हैं लेकिन आपको सी नंबर ये आपको अलग दिख रहा है भूसुर भूसुर ये पर्यावाची ये छेत्य का नहीं है ये होता है भूसुर पर्यावाची जो होती है वो आपके ब्रामहड का होता है और ब्रामहड के भी और भी पर्यावाची होती है ब्रामहड ठीक है option आपका C हो जाएगा अगला question है रूख का पर्यावाची सब्द बताईए रूख का पर्यावाची सब्द आप से पूछा गया है और रूख का पर्यावाची यहां पर आपका सही हो जाएगा वीटप की परयवाची तो आप जानते ही है ठीक है तो आप सा रेटप के यहाँ पर यह हो जाएगा वीटप हो जाएगा निश कोशन दिया है कि कौन सा सब्द ब्रह्मा का परयवाची नहीं है ब्रह्मा का परयवाची नहीं है तो देख सकते हैं ब्रह्मा का परयवाची यहाँ पर कमलासन तो नहीं होगा चतुरानन यहाँ पर चतुरमुक दिया है और चतुरभुज तो देखें यहाँ पर ब्रह्मा का परयवाची कमलासन होता है चतुरानन होता है चतुरमुक होता है लेकिन चतुरभुज नहीं होता ह ठीके, option rate up का D हो जागा, चतुर्भुज, ये ब्रह्मा का पर्यावाची ने होता है, ये होता है आपके विश्णु का पर्यावाची, ठीके, चतुर्भुज की इसका पर्यावाची होता है, विश्णु का पर्यावाची और भी इसके पर्यावाची होते हैं, हरी लच्मी पत तुरंग होता है और है होता है लेकिन सारदुल नहीं होता है तो इस प्रकार से यहाँ पर option राइट आप को हो जाएगा यहाँ पर C number सारदुल ठीके समझ में आ गया और next question कहाते हैं कोश्चन आपसे एगला पुछा है कि मिनाच्छी का परियावाची सब्द किसका है मिनाच्छी परियावाची सब्द होता है आपके दुर्गाजी का option राइट आप का B हो जाएगा दुर्गा next question है कौन सा सब्द नाग का पर्यावाची नहीं है नाग का पर्यावाची नहीं है तो देखो नाग का पर्यावाची सर्प होता है आई होता है विश्धर होता है लेकिन तुरंग नहीं होता है ठीके क्या ने होता है तुरंग ने होता है तुरंग होता है आपके किसका आपके घोड़ा का होता है ठीके तुरंग होता है घोड़ा का है अस्व यह आपको होता है घोड़ा ठीके ओप्सन आपका D हो जाएगा अगला कोशन है कौन सा सब्द ब्रमर का पर्यावाची नहीं है तो देखे ब्रमार का पर्यावाची के अगर बात करें तो सलब होता है चनरीक होता है, मिलिंद होता है लेकिन सिली मुख नहीं होता है सिली मुख नहीं होता है तो बात आती है सिली मुख किसका पर्यावाची है तिहाद रिखे ये होता है बाण का पर्यावाची बाण के और भी पर्यावाची होते हैं बाण, तीर, सर ये पर्यावाची आपके सिली मुख के होते हैं ठीके ओप्सन राइट आपके हैं आपके सी हो जाएगा सिली मुख ये भ्रमर का पर्यावाची नहीं है अगला है कौन स नहीं होता है, option आपका D हो जाएगा गड़ाधिप, यह आपका जैसे किते हैं इंद्र का पर्यावाची नहीं है, अगला है आपका हिर्णाई गर्व का पर्यावाची सब्द, हिर्णाई गर्व का पर्यावाची सब्द पूछा है, तो हिर्णाई गर्व का पर्यावाची होत और बारा नमबर में देख सकते हैं दास का पर्यावाची नहीं है अठातों यहाँ पर देखे अनुचार होता है ब्रत्य होता है और सेवक होता है लेकिन परिकर परिकर दास का पर्यावाची नहीं होता है परिकर का अर्थ होता है घर के लोग यह कह सकते हैं परिवार के लोग ठीके तिस प्रकास से option right आपका B ये 10 का प्रयावाची नहीं है ठीके घर के लोग क्या दास होते हैं नहीं होते हैं तिस प्रकास से difference कोन है आपका तो B नंबर है अगर आई सूरी का परयावाची सब्द बताना है सूरी का परयावाची और सूरी का परयावाची आप लोग जानते ही होंगे यहाँ पर जो मारतंड है option आपका B यह सूरी का परयावाची है ठीके? next question दिया गया है कि निम्लिखेत में से कौन सा सब्द अरविंद का परयावाची नहीं है तो अरविंद का परयावाची देखिए पंकज होता है जलज और अमबोज यहाँ पर अरविंद का परयावाची नहीं है कौन? ए नमबर मिलिंद नहीं है मिलिंद ठीके? मिलिंद जो होता है वो भावरा का होता है ठीक है मिलिंद पर्यवाची किसका होता है भावरा का होता है भावरा के और भी होते हैं भावरा आली भ्रमर भावरा ये होते हैं आपके मिलिंद के पर्यवाची ठीक है अगला कोशन दिया गया है पर्यवाची सब्द का अर्थ क्या है तो पर्यवाची सब्द का जो अर्थ ह सब दोता है क्या होता है समनार्थी सब दोता है option रैट आपको यहाँ पर डी हो जाएगा next question दिया है यमना का पर्यावाची आप वीडियो पूरा देखिएगा वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा कि नहीं वाकई में आपको पर्यावाची समंदिश समस्याएं हमेशा से पूछा जाता है आपको यमना का पर्यावाची तो यमना का पर्यावाची हो जाएगा कालिंदी next question है कि निमलिकित में से कौन सा सब्द निसीत का पर्यावाची नहीं है निसीत का पर्यावाची नहीं है देखिए निसीत का पर्यावाची होता है निसीत मतलब रा ठीक है यह हो जाएंगे आपके तम ठीक है तम किसका है अंदकार का है अंदकार तिमीर अंधेरा यह होते हैं आपके तम में तो इस प्रकार से निशीत का पर्यावाची को नहीं है तम नहीं है अगला कोशन है जंगल सब्द का पर्यावाची जंगल सब्द का पर्यावाची प होते हैं जंगल के पर्यावाची अगला कोशन है क्रोध सब्द का पर्यावाची बताईए क्रोध सब्द का पर्यावाची और याद रखे क्रोध सब्द का पर्यावची होता है आमर्स क्या होता है अमर्स होता है आपका अपका नहीं है तो विजली का पर्यावची यहाँ पर आपका नहीं है कौन विजली में आपका दामनी भी होता है चंचला भी होता है ताडित भी होता है लेकिन वितुंडा नहीं होता है यहाँ पर जो आपका ए नहीं है तो वितुन्डा है क्या वितुन्डा जो पर्यावची होता है वो गज का होता है गज हस्ती ठीक है और कुम्भी यह जो आपके होते हैं आपके इसके होते हैं गज हस्ती मतंग कुम्भी यह होते हैं वितुन्डा के पर्यावची ने प्राची का पर्यावची सब्द है तरंग तो तरंग सब्द का परयावाची किया होज़ेगा अगला कोशान है किन लीखित्य सब्दों में से कौन सरीता का परयावाची नहीं है यहां पर आपको जवाब याद रखे तटनी निमना और तरंगी की तरंगी ड़ी ये जो है वो सरीता का तो पर्यावाची है लेकिन त्रीपथगा ये सरीता का पर्यावाची नहीं है बात आती है त्रीपथगा है पर्यावाची किसकी तो त्रीपथगा के पर्यावाची होती है अलकननदा भागी रथ इंवरी मंदाकनी सुर्शरी यह होते हैं त्रिपत्धगा के पर्यवाचि होते हैं ठीक है अगला है किनेमली खित में से कौन कमल का पर्यवाचि नहीं है देख लिए यह पर्यवाची नहीं है तो 24 को अप्सन रायट यहां पर राजिव, कोलाय, अम्बोज ये होते हैं कमल के पर्यवाची, क्या होते हैं कमल के, राजिव, कोला, अम्बोज ये होते हैं, लेकिन जलद ये पर्यवाची कमल का नहीं है, जलद पर्यवाची होता है किसके, आपके बादल, ठीके, बादल, पयोधर, मेग, नीरद, ये होते हैं जलद के पर्यव इनमें से एक सब्द देवता का परया है और देवता का जो परया है वो आपका कौन सा यहां पर तो देवता का परया है वो आपका है विबुध ठीक है ओप्सन आपका भी होजेगा विबुध विबिद मतलब देव सुर अमर आदित ये होते हैं आपके देवता का पर्याए ठीके देव सुर अमर आदित ये होते हैं ठीके नेस कोशन आप से एगला है बगीचा का पर्यावाची सब्द है बगीचा का पर्यावाची आप आप से पूछा गया है और बगीचा का पर्याव पर्यावची होता है आराम ठीक है ओप्सन आप कसी होजएगा आराम हो तो यह दर रिखी वीड़ा जो पर्यावची है यह इंद्र का पर्यावची होता है और जीव का परया क्या होज़ेगा आपका रसना ठीके क्या होज़ेगा रसना ओप्सन रेट अपका यहां पर भी होज़ेगा रसना नेसकोरेशन दिया गया है आपसे कि कौन सा सब्द आही का परयावाची नहीं अपक्य। प्राकृतिक होता है अगरा निम्रकित में से कौन सा सब्द हाथ का पर्यावाची नहीं नहीं है हाथ का पर्यावाची नहीं है 32 नुमबर और हाथ का पर्यावाची देख सकते हैं हस्त होता है, पाड़ी होता है, कर होता है, लेकिन कटी नहीं होता है, क्या नहीं होता है, कटी नहीं होता है, option आपका यह हो जाएगा कटी, कटी जो होता है, यह परयावाची होता है किसकी, यह होती कमर, किसकी होती है, कमर, कमर, और के सकते हैं, लेक या स्रोणी, तो इस प्र 33 का जवाब और सूरी का पर्यावाची सब्द नहीं है देखे प्रभाकर होता है दिनकर होता है दिनेस होता है लेकिन विभाकर नहीं होता है विभाकर विभाकर मतलब यह होता है चंद्रमा का विभाकर किसका होता है चंद्रमा का चंद्रमा चांद हिमांस यह होते हैं आपके इसके अगला है मार सब्द पर्यावाची है मार सब्द जो पर्यावाची है यह किसका है मार सब्द पर्यावाची यह जो आपका है मार सब्द पर्यावाची है तो देखिए मार सब्द पर्यावाची है 34 आपका होज़ेगा D नमबर अनंग अनंग आर्थ होता है आकरति हीन यह कह सकते हैं देह रहित ठीके तो यह आपका पर्यावाची होता है अनंग होता है अगला कुछने इनमें से एक रसा का पर्यावाची सब्दे और रसा का परेवाच यहां पर आपका क्या होजेगा भई सही जवाब 35 कॉप्सन राइट अपका होजेगा यहां पर देखिए अरतन गर्भा अच्छला धारित्री D नंबर आपका होजेगा तमिस्तरा 35 कॉप्सन आपका D होजेगा यहाँ पर तमिस्त्रा हो लेगा तमिस्त्रा ठीक है तमिस्त्रा इसके और भी होते हैं जैसे आपका मधु सहद कुसमासो यह होते हैं तमिस्त्रा के ठीक है रासा कि यह तमिस्त्रा मतलब जो है इसके आपके क्या होते हैं मधु, सहद, कुश्मासो, ये होते हैं, अगला है मरगेंदर का पर्यावाची सब्द बताएं, मरगेंदर का पर्यावाची, और मरगेंदर का पर्यावाची सब्द होता है, अपका केसरी होता है, ओप्शन अपका भी हो जागा केसरी, ठीके, केसरी होता है, याद रखे, केसर के और भी पर्यावाची होते हैं, सिंग, ब्याग्र, ललित, केसरी, हरी, ये सब आपके पर्यावाची आपके केसरी के अंतरगत आते हैं, अगला है खट पद या सट पद का पर्यावाची सब्द, सट पद का पर्यावाची क्या होता है, भरमर होता है, विलकुल इजी कोशन ह बिनमबर हो जाएगा भरमर हो जाएगा अगला कोशन आपसे दिया है इनमें से एक सब्द मचली का पर्यावाची नहीं है मचली का पर्यावाची नहीं है आपका कौन सा और यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा 38 को उप्शन राइट आपका D-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni-Ni जलदी, वारिध, देखो, सब में धा, धा, धा है, यहाँ पर जो समुते का पर्यावची नहीं है, वो आपका जलद, जलद होता है बादल का, ठीके, जलद के पर्यावची, बादल, पयोधर, मेग, ठीके, यह आपके हो जाते हैं, यहाँ पर, नेस्ट कोर्शन दिया गया है, निम्लिकित में से सिव का पर्यावची सब्द है, सिव का पर्यावची, याद रखिए, सिव का पर्यावची होता है, रूद्र, क्या होता है, और सनब कभी हो जाएगा, रूद्र होता है, अगला कोर्शन आपका है, इनमें से लहर का पर्यावची नहीं है, लहर का अगला कोशन है चांदनी का पर्यावाची सब्द नहीं है तो 42 नंबर आपका चांदनी का पर्यावाची देखो चंद्रतप, कोमदी, जोट्सना यह होता है लेकिन मयंको होता है ये आपका चंदर्मा का पर्षाज़ी है तो इस प्रकास से आपसणा पड़ी हो जाएगा अगला है कि निम्लिकित में से कौन सा सब्द सरसुती का पर्यावाची नहीं है सरसुती का पर्यावाची नहीं है तो देखो सरसुती का पर्यावाची आपका विग्णापाणी महास्वेदा भार्यती यह सरसुती का पर्यावाची होती है लेकिन पदमा ये आपके सरसुती का परयावाची है जानार्दन किसका परयावाची है तो याद रिखे जानार्दन होता है आपके विशनु का परयावाची ओप्शन अपस्य हो जाएगा वी सुन का पर्यावाची हो जाएगा नेस्ट कोशन दिया गया है किने मिले खित में से कौन सा सब्द हंस का पर्यावाची है हंस का पर्यावाची है 45 नमबर तो हंस का पर्यावाची जो आपका है या होता है वो आपको होता है मराल option आपका यहाँ पर C हो जाएगा मराल हो जाएगा मराल यहाँ कर सकते हैं इसका एक और पर्यावाची होता है मुक्त भूग यह होता है इसका पर्यावाची हंस के देखो हंस का पर्यावाची मराल हो गया और एक होता है मुक्त भूग अगला question दिया है अलंकोस पर्यावाची सब्दे तो अलंकोस पर्यावाची है वो कुबेर का है किसका है कुबेर का है option आपका सी हो जाएगा अगला है सूरिका पर्यावाची नहीं है सूरिका पर्यावाची नहीं है देख सकते हैं सूरिका पर्यावाची आप कर रहा भी होता है, भासकर होता है, ठीके हंस होता है लेकिन सारंग नहीं होता है, सारंग पर्यवाची होता है, जो कि भुज, म्रग, नाग, इसका होता है, तो इस परकार से option rate up का D हो जाएगा यहाँ पर, अगला question दिया गया है यहाँ पर, कि नमलकित में से कौन सा सब् बादल का पर्यवाची नहीं है, तो बादल का पर्यवाची देखो, जलद, नीरद, मेग, लेकिन वारिध नहीं होता है, अभी हमने बताया था, वारिध नहीं होता है, वारिध होता है किसका समुद्र का होता है, ठीके, अगला question है, तरकास का पर्यवाची सब्द बताईए तरकस का पर्यावाची और याद रखे तरकस का पर्यावाची जो होता है वो आपका होता है निसंग होता है क्या होता है निसंग ओप्षन रैट अपका डी हो जाएगा इस्तरी का पर्यावाची सब्द नहीं है इस्तरी का पर्यावाची सब्द नहीं है इस्तरी का पर्यावा पर्याय दिये हैं इनमें से तुरुटि पूर्ण कौन सा है बसंत और यहां पर रितुपति कुस्मा कर मधुमास ये तो हैं लेकिन कांतार ये नहीं है उप्षिन आपका पड़ी हो जएगा कांतार ठीके सरसुतिक चार पर्याय दिये हैं इनमें से गलत कौन सा है देखते हैं भारति, सार्दा, भामा और वागी स्वरी, राइटन सर आपका हो ज़ेगा यहाँ पर भामा, आपका सी हो ज़ेगा, यह सरसुतिक परयाय नहीं है, सी नमबर, अगला है महा सोयता किसका परयावाची है, महा सोयता किसका परयावाची है, तो यहादर रखे महा सोयता, अभी हम स्मझ में आजएगा और और अंसर आपको बार-बार समझ में आ जाएगा और रट जाएगे सारंग का पर्यावाची सब्द है सारंग का पर्यावाची सब्द है सारंग का पर्यावाची आपका option right बिलकुश सही है बहुत अच्छे option सी होजएगा more अगरा है पिसुन का पर्यावाची सब्द पिसुन का पर्यावाची और पिसुन का पर्यावाची होता है चुगुल खोर क्या होता है चुगुल खोर होता है option अब कभी होज़ेगा चुगुल खोर केतु का पर्यावाची सब्द केतु का पर्यावाची केत पता का सुना है न तो केतु का पर्यावाची सब्द होता है जहन्डा अगला कोश्यन है कि कुस मेश का पर्यावाची सब्द कुस मेश का पर्यावाची क्या होता है याद रखेगा काम देव होता है क्या होता है काम देव होता है आप्सन अब कस्ति हो जाएगा काम देव चंद्रमा का पर्यावाची सब्द पूछाए फटा फट जबाब जितने लोग हैं, सबी लोग वीडियो राइक करिएगा, चंद्रमा का पर्यावाची, तो चंद्रमा का पर्यावाची होता है क्या, ससी होता है, option अपकर D हो जाएगा, ससी हो जाएगा, कमल का पर्यावाची सब्द पूछा गया है, कमल का पर्यावाची, और कमल का पर्यावा दाद का पर्यवाची सब्द नहीं है नहीं सब्द पूछलिया है दात का पर्यवाची देख सकते हैं, दंत, रदन दसं, यह तो हैं लेकिन दाडिम, दाडिम यह पर्यवाची आपके दाडिम का मतलब होता है अनार ठीक है दाड़िम किसका पर्यवाची अनार का है अनार राम बीज सुक पिय ठीक है यह होता है आपका दाड़िम दाड़िम मतलब अनार राम बीज यह होते है ठीक है अगला है घोड़ा का पर्यवाची सब्द नहीं है घोड़ा का पर्यवाची आपका नहीं है तो घोड़ा में आपका अस्व होता है घोटक होता है है होता है लेकिन कटक नहीं होता है कटक पर्यवाची होती है किसकी तो कटक पर्यवाची होती है फोज की ठीक है फोज नाम सुना है ना तो कटक मतलब फोज हो गया चतुरंगडी हो गया सेना हो गया पलिटन हो गया यह ह होते हैं आपके कटक के कमल का पर्यावाची सब्द नहीं है कमल का पर्यावाची सब्द नहीं है च्छाचट नमबर और यहां पर आपका कमल का पर्यावाची नहीं है च्छाचट के जवाब हो जाएगा आपका बी नमबर रसाल रसाल यह आपके कमल का पर्यावाची नहीं हो ठीके, रसाल मतलब करें सेकते हैं, आम का होता है, ठीके, रसाल मतलब क्या हुआ, आम, मादग, और आम रफल, यह होते हैं आपके रसाल के, अगला है, तीर का पर्यावाची सब्द नहीं है, तीर का पर्यावाची सब्द नहीं है, तो तीर का पर्यावाची होता है, बाण, न नहीं है तो पहार का पर्यावची होता है पर्वत भूधर नग लेकिन यहां पर सी नमबर पहार का पर्यावची सेवाल नहीं होता है अगला है दिन का पर्यावची सब्द नहीं है तो देखें दिन का पर्यावची होता है दीवस होता है तो वार होता है वासर होता है लेकिन तीन नहीं होता है ठीक है बी नम्बर आपका यहां पर राइट हो जाएगा अगला है अनुचर का पर्यावाची सब्द नहीं है तो अनुचर का पर्यावाची सब्द नहीं है तो अनुचर का पर्यावाची सब्द नहीं है तो अनुचर का पर्यावाची सब्द नहीं होता है सही जवाब है सरस्वती ठीक है बहुत अच्छे अगला कोशन है कंचन का पर्यावच्ची सब्द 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 कंचन का पर्यावाची सब्द बताईए केदार और केदार किसे कहते हैं आपके भगवान विश्णू अर्थाथ आर्थाथ आर्थाथ आपके महेश को बोलते हैं ठीके तो आपके सी हो जाएगा केदार का पर्यावाची सब्द क्या है महेश आपके सी हो जाएगा घर का पर्यावाची सब्द पुछा है घर का पर्यावाची और घर का पर्यावाची क्या होता है निकेतन गेर है ना option अपके आपर सी हो जाएगा निकेतन अगला है भवन का पर्यावाची सब्द बताईए भवन का पर्यावाची और भवन का पर्यावाची सब्द होता है घर होता है या होता है घर होता है option राट अपर डी होज़ेगा घर अगर है कमल का पर्यावाची सब्द कमल का पर्यावाची क्या होता है कमल का पर्यावाची होता है पुंडरीक option अपका डी होज़ेगा पुंडरीक होता है डी नमबर इंदर का पर्यावाची सब्द है इंदर का और इंदर का पर्यावाची होता है आपका मध्वा और इंदर का पर्यावची क्या होता है मध्वा होता है मध्वा अगला है भागी रिथी का पर्यावाची सब्द होता है भागी रिथी का पर्यावची क्या होता है आपका पढ़ता हो है कि आप गंगा को भागी रती भी कहते हैं क्योंकि गंगा को लाने का असरे भागी रत को ही जाता है इसलिए उप्षन आपका भी हो जाएगा भागी रती ये गंगा अगरा है सरसुती का पर्यावाची सब्द नहीं है सरसुती का पर्यवाची नहीं है कौन देखो सरसुती का पर्यवाची क्या होता है आपका सारदा होता है वाणी भी होता है और वीणा पाणी भी होता है लेकिन कमला नहीं होता है कमला पर्यवाची जो है वो रमा, लच्मी, लोकमाता विश्णु प्रिया, हरी प्रिया ये होते हैं कमला के पर्यावाची ठीक है, रमा, लच्वी लोकमाता, विश्णु प्रिया, हरी प्रिया ये होते हैं कमला के पर्यावाची अगला है, रक्त का पर्यावाची नहीं है रक्त का पर्यावाची नहीं है तो पौन का पर्यावाची वात वायू समीर होता है लेकिन अनल नहीं होता है क्या नहीं होता है बिनमरा कोजेगा अनल नहीं होता है next question है आकास का पर्यावाची सब्द बताई है आकास का पर्यावाची सब्द आप से पूछा गया है और आकास का सही परयावाची क्या बन जाएगा आपका तो राइट अनसर आपका बिलकुर सही जवाब है option C, बियोम होता है अगला है full का परयावाची सब्द नहीं है याद रिखे हम full टेस्ट जरूर लगाते हैं लेकिन हर एक topic को भी complete करा देते हैं फूल टेश्ट भी लगाते हैं, अपके हिंदी है वह मजभूत हो जाएं, यह हमारा फर्ज है, और आप लोगों का भी फर्ज है कि हमें भी मॉटिवेट करते रहे हैं, और हमारा जो फर्ज है वो तो आपके साथ पूरा ही कर रहे है ठीक है तो फूल का पर्यावची सब्द नहीं है आपका कौन सा यहाँ पर देखे फूल का पर्यावची सुमन होता है कुसुम होता है पुस्प होता है लेकिन तनुजा नहीं होता है यहाँ पर तनुजा किसका पर्यावची होता है याद रिखे तनुजा होता है नंदनी, बेटी, सुता, पुत्री यह होता है आपका तनुजा का पर्यावची क्या होता है नंदनी, सुता, बेटी, पुत्री यह होता है आपका तनुजा का अगला है दिये हुए सब्दों में भिन अर्थ वाला सब्द आपको बताना है तो भिन अर्थ है याँ पर देखे भासकर, रवी, दिवाकर दिया है लेकिन सुधाकर सुधाकर ये आपको कह सकते हैं आपका भिन है सुधाकर मतला होता है चंद्रमा, ससांग, ससी, राकेज तो ये चंद्रमा का परवाच्छी आपका दिया गया है सुधाकर अगला कोशन दिया गया है दिये हुए सब्दों में से भिन अर्थ वाला सब्द बताईए उसा, दिन, प्रभात और सवेरा चारों में आपको डिफिरेंस मिल रहा है और कौन सा दिन ठीके देखिए उसा, प्रभात, सवेरा, एक सेम है लेकिन दिन ये आपका अलग हो जाएगा पी नमबर अगर चंद का समनार्थी सब्द बताईए चंद का समनार्थी जो आपको बनता है पद बनता है क्या बनता है पद बनता है option rate up का B हो जगा पद, सूरिका अपर्यावाची सब्द बताईए दिन का दिवाकर सूर ये तो है लिकिन महेंद्र नहीं है option आपका D हो जगा नागर का पर्यावाची सब्द बताईए नागर का पर्यावाची और नागर का पर्यावाची यहाँ पर होता है नगरवासी नगर का पर्यवाची क्या होता है दोस्तों नगरवासी होता है आपसन आपका D होज़ेगा अगला कोशन आपका दिया गया है आकास का पर्यवाची सब्द नहीं है आकास का पर्यवाची सब्द नहीं है तो आकास का परिवाची बेव मनाव अनंत होता है लेकिन अंबक नहीं होता है option अपका भी हो जाएगा अंबक तो अंबक किसका परिवाची होता है अंबक होता है आखें, लोचन, नेत्र यह होता है आपके अंबक का अग्ला है दिवे सब्दो में भिन अर्थ वाला सब्द बताई ये और यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा अपका 0. नमबर तुरंग हो जाएगा क्या हो जाएगा तुरंग हो जाएगा ओप्शन राट अपका A हो जाएगा देख सकते हैं म्रगेंद्र म्रगराच और ब्यागर यह एक है लेकिन तुरंग आपका गोड़ा का होता है इसलिए भिन अर्थापका है A नमबर अगला है अंदकार का पर्यावाची सब्द बताईए अंदकार का पर्यावाची और अंदकार का पर्यावाची होता है तिमीर क्या होता है हमने आपको होता है था तिमीर अंदियारा है ना ओप्शन अपका C हो जाएगा अगला कोशन है निधन का पर्यावाची सब्द बताईए निधन का पर्या पर्यावाची सब्द आपका जो हो जाएगा आपका हो जाएगा देहा उसान, ओप्सन अपका हो जाएगा बी नमबर, देहा उसान हो जाएगा बी नमबर, अगरा निम्लिकित में से कौन सा विकल्प किराण का पर्यावाची नहीं है, किराण का पर्यावाची नहीं है, तो कि तो यहाँ पर सुमनार के अलंकेश परयावाची सब्द यह कुबेश का परयावाची होता है याद रखेगा कुबेर का परयावाची होता है है अलंकेश है कौन सा सब्ध बादलkah परयावाची नहीं है और बादर का पर्यावाची अपका कौन सा नहीं है तो यहां पर option राइट आपको होज़ेगा यहां पर वारिध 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 होता है हमने धा मतलब बताया था समुद्र ठीके सागर यह होता है आपका वारिध में अगला question है असुर का पर्यावाची सब्द नहीं है तो असुर का दनुच दानो दैत होता है लेकिन यच नहीं होता है यच मतलब होता है जादू की सक्ती यच मतलब होता है जादू की सक्ती अगला है आम का पर्यावाची सब्द नहीं है तो अमरत फल आम्र और रसाल तो होते लेकिन पिक नहीं होता है याद रखे पिक किसका होता है तो पिक मतला होता है कोयल यह सारी का वसंद दोध वन पिरिया ठीक है पिक के परयावाची क्या हुए कोयल सारी का वसंद दोध वन पिरिया नेक्स कोशन दिया गया है कि अनुपम का परयावाची सब्द पूछा है और यहाँ पर 101 का सही जवाब होज़ेगा अन्प मतलब होता है अद्दूती होता है ठीक है ओप्सन आपकड़ी होज़ेगा अद्दूती होता है हनुमान का परवाची सब्द नहीं है तो हनुमान का परवाची पावनशुत अंजनी पुत्र मारुत तो होता है लेकिन विनायक नहीं होता है विनायक होता है एकदंत, गजानन, गौरी नंदन, गन यहाँ पर कह रहा है इस्थावर का विलोम यहाँ पर पहला पॉइंट आता है कि इस्थावर का मतलब क्या इस्थावर का मतलब होता है इस्थिर या जो चल ना सकता हो इस्थिर या जो चलना सकता हो उसे हम लोग बोलते हैं इस्थावर तो इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब यह हुआ इसका जो विलोम बनेगा जंगम अर्थाथ इस्थिर नहीं वो चल सकने वाला हो ठीके गत्सील हो तो इस्थावर का विलूम होता है जंगम, ठीके, समझ में आया, दूसरा कोशन आपका है ग्रस्त का विपरीत, ग्रस्त का विपरीत, और ग्रस्त का विपरीत क्या हो जाएगा भई, तो option right आपके यहाँ पर देखो, ग्रस्त का विपरीत हो जाएगा मुक्त, क्या हो जाएगा जो मुख का विलूम हो जाएगा वाचाल जो बहुत जादा बोलता हो option आपके यहाँ पर B हो जाएगा वाचाल हो जाएगा next question आप से गरा पूछ गया है expressica विलूम बताईए expressica विलूम बताना है तो बस यहाँ पर आपको A लगा देना है और सिधा सिधा आपको अंसर दिख जाएगा ठीक है जो दिख रहा है जो ना दिख रहा हो अर्थात option आपको यहाँ पर D हो जाएगा जिसका जवाब D आ रहा है बिल्कुल सही है next question है अग का विलूम सब बताईए अग का विलूम अग का विलूम क्या होगा विग हो जाएगा बिल्कुल सही है वेरी गुड अग का विलूम क्या होता है विग होता है next question आप से दिया है गौरो का विलूम बताईए गौरो का विलूम गौरो का विलूम गौरो मतलब बहुत उचा होना किसी चीच बोल गौरो उसको जाएगा लाग हो अरता बिल्कुल छोटा तो यहाँ पर गौरो का विलूम हो जाएगा लाग हो option आपका यहाँ पर ए हो जाएगा बहुत अच्छी तैयारी आपकी हो चुकी है और थोड़ा ही बच्चे हैं जो नय हैं उनके यहाँ पर थोड़े दिक्कते हो रही है लेकिन किताबों का साहरा लीजिए पक्का यहाँ पर आप लोग भी तोते जैसे बोलेंगे अगर आप हमारे चैनल में आए हैं तो जिस प्रकास से तोता बोलने लगता है कुछ दिनों में आप लोग भी बोलने लगेंगे ठीके चलिए स्तरस्टी का बिलोम बताइए स्तरस्टी का बिलोम और स्तरस्टी का बिलोम हो जाएगा प्रलाइ क्या हो जाएगा प्रलाइ हो जाएगा आपका बी हो जाएगा जो चीज़ आप जानते हैं उस पर हम यहाँ पर ज्यादा देर तक नहीं बोलेंगे अगला है इपसित का बिलूम इपसित का बिलूम होता है अनिपसित ठीके अनलगा दिजे और आपका अंसर हो जाएगा अनिपसित नेस्ट कोशन दिया है साहचर का बिलूम साहचर पास पास आना और साहचर में तो चार दोस्त होते हैं बिल्कुल पास में होते हैं तो इसका हो जाएगा अलगाओ जब फूट पड़ती हैं तो दोस्तों बहुत दूर होते हैं तो साहचर का बिलूम क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर अलगाओ हो जाएगा, option आपके यापट D हो जाएगा अलगाओ हो जाएगा, next question दिया है विराट का विलूम, विराट बोलते हैं विराट रूप है इनका तो विल्कुत छुब्द रूप हो जाएगा, अर्था आपका डे अनाभूत हो जाएगा D नंबर अगला है अर्थका विलोम अर्थका अनर्थ होता है ठीके अर्थका क्या होता है अनर्थ होता है यहां पर भाई कोई आपका option नहीं दिया है ठीके तो इस प्रकास दिए कोस्टन आपको कह सकते हैं अर्थ का पर लिख लीजेगा अनर्थ होता है ठीक है अर्थ का अनर्थ होता है यहाँ पर आपका C दिया है जो कि आपका गलत दिया गया है ठीक है इसलिए हम कहते हैं कि पहले पढ़ लीजे फिर PDF का सारा लीजे ठीक है तो अर्थ का विलूम क्या होता है अनर्थ हो जाएगा अगला है अवर का विलोम बताईए, अवर का विलोम, अवर का विलोम होता है, प्रवर, क्या होता है भई, प्रवर होता है, option आपका B हो जाएगा, फटा फटा नसर देते चलिएगा, जटिल का विलोम बताईए, जटिल का विलोम, और जटिल का क्या विलोम होता है, सरल हो जा कर꼈 कि निरॉमच हो जाए अग्रा कोशिन आपसे पूसा जाए विलों चैहां बाहिरंग कहो जाएगा उनसा इत्व देखते से 20 आपो हो जाएगा 17 option यहां पर आपका सही है बहिरंग का हो जाएगा अंतरंग क्या हो जाएगा अंतरंग ठीक है आपका पर भी हो जाएगा नेस्ट कोश्चन आप ठीके फ़ी हो जाए ना अर्ठात मुक्त हो ना नफट कोशिन आपसे एग़ा पुछा है तीमिर का अंदकार या अंद्यारा तीमिर मतलब क्या होता है अंदकार या अंद्यारा और इसका जो भिलोम बनेगा आलोक अर्था तुझी आ रा तो option आपके यहाँ पर हो जाएगा आपका ए नमबर तिमीर का हो जाएगा आपका क्या आलोग हो जाएगा अगला है उन्मूलन का विलोम उन्मूलन मतलब होता है उखाड देना ठीक है उखाड देना और उसका विप्रीत होता है रोपड उन्मूलन का होता है रोपड जो की option आपका सियु है अर्थात लागाना ठीक है तो उनमूलन का आपका होज़गा रुपाड हो जएगा ठीक है अगले कोशन दिया गया है पर किनेमलेक्त में से गलत युगमुस सब्द बताए यहां पर दिया है प्रवेश का दिया है आपका नरेश क्या दिया है वाई प्रवेश का दिया है नरेश मुक का दिया है वाचाल भूत का दिया है भविश और पूरसकार का दिया है तीरसकार तो यहां पर आपका जवाब क्या हो गया गल गलती किसमें है ए नमबर में प्रवेस का दिया है निवेस बलकि प्रवेस अर्थात किसकते हैं कि निकास है ना प्रवेस मतलब होता है निकास होता है यह प्रस्थान होता है ठीक है तो इस प्रकास से यहां पर जो गलती आपके ए नमबर में हो जाएगा ठीक है प्रवेस का क् होगए है न Repeats cups अब झागा कई को जन्घम का विलूम जयाऊ होता है जगम मतलब क्या होता है जो को hanging मतलब क्या होता है जो चल सकता हो तो इसका क्या हो जाइगा आपका जो चलना सकता हो अर्थात इस्थिर रहने वाला अर्थात इस्थावर हो जाएगा कोर्शन मिला था भी चलिए अगला कोर्शन है उतकर्स का विलूम बताना है उतकर्स का विलूम उतकर्स का विलूम अर्थात ऊपर खींचे जाना अर्थात जो होता है उन्नती बोल देते हैं तो उसका क्या हो उतार योटकर subscribe कि उतार होजाएगा अपकर्स को जtsåाएगा अगला कोर्शय ने 이야기를 9 कोर्शन पकलिया है उपकार सब्देका विलूम सब्द बताईए अंतर मुंख्यी का विलूम良त। क्या चाहिएगा साथ बहिर मुंखि सब्देका विलूमधर बिल्कूर सब्देका विलूम बताईए आविर भाव मतलब होता है प्रकट होना आविर भाव को मतलब क्या होता है प्रकट होना तो उसका मतलब होता है अद्रस हो जाना अगर इसका बिपरीद गिर बात करें तो क्या हो जाएगा जो अद्रस हो जाए अद्रस मतलब होता है तिरो भाव तो याद रखे आविर भाव को क्या होता है तिरो भाव ठीक है डिनामर अपको हो जाएगा तिरो भाव तो आविर भाव को मतलब क्या हो प्रकाट होना और तिरो भाव को मतलब हो जाएगा अद्रस हो जाएगा नेस्ट कोशन दिया है उक्त सब्द का विलोम उक्त का विलोम उक्त का विलोम पूछा है उक्त का उक्त मतलब होता है कहा हुआ या कतित उक्त का मतलब क्या होता है कहा हुआ या कैसे कतित तो इसका जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा अकतित अकतित मतलब हो जाएगा यह नहीं है निस्ठूर रहें तो निर्दाय का लिघलों क्या हो जाएगा तो सद्झी सभी अगर प्रत्यच का बिलों am चाहिए प्रत्यच मतलब सामने नहीं हो। अगला कोशन दिया गया है कि सामानी सब्दका विलोम, सामानी, और सामानी सब्दका विलोम हो जाएगा, विसिस्ट, ठीके, option आपका D हो जाएगा, विसिस्ट हो जाएगा, अगला है, अमर सब्दका विलोम, अमर का विलोम, तो अमर, जो अमर हो गया है, उसका जो विलोम बन पसीने निकलता है है ना कि सर्दियों में भी दिक्कते होती है सब कुछ होते हैं पढ़ाने वाले को दिक्कते होती है हर एक सीजन में ठीक है यहां पर वीडियो लाइक कर दिया करिए हम भी थोड़े मॉटिवेट रहा करें हमें भी अच्छा लगा-लगे कि आप लोगो लाइ निमीलन मतलब हो जाए जबकना है ना तो उनमीलन का क्या हो जाएगा निमीलन हो जाएगा ठीक है नेस कोशन आपसे एगला पूछा है अपकर्स का विलोम क्या हो जाएगा आपकर्स का विलोम उतकर्स का विलोम अपकर्स ठीक है चलो उतकर्स का विलोम अपकर्स होता है एक कलपित होता है कलपित ठीक है ओप्षन में नहीं दिया गया है इस करण से यहां पर गलत है याद रेखे यह थारत का विलोम कलपित होता है ठीक है यहां पर देखो जो दिया है वो गलत है यहां पर डारेक्ट हम लिता दिया यह थारत क्या होता है कलपित होता है ठीक है अगला कारे करते हैं उसे बोलते हैं स्रीगडेश और काम जब समाप्त हो जाता है उसे बोलते हैं इतिस्री तो स्रीगडेश सब्द का विलूम होता है आपका इतिस्री और इतिस्री कौन है बी नंबर आपका हो जाएगा नेश कोचन दिया गया है धनी का विलूम सब्द बता ये धन का दोन क मिला होता है खुलना जैसे आत का और न्र बील मतलब जबगना ह zum अधीकरत सब्द का विलूम अधीकरत मतलब होता है अधिकार ठीके अधिकार में आया हुआ तो इसका हो जाएगा अनाधिकार option आपका B हो जाएगा अनाधिकार next question है इपसित सब्द का विलूम इपसित मतलब होता है इच्छा की गई हो ठीक है क्या की गई वो इच्छा जाहिर की जाती ना इपसित मतलब होता है इच्छा की गई हो और इसका जो विप्रित बनेगा अनिपसित बन जाएगा तो option आपके यहां पर हो जाएगा अनिपसित next question दिया है स्वजाती का विलोम स्वजाती स्वजाती है मतलब एकी जाती के तो उसका हो जाएगा वी जाती अमित मतला होता है बेहद या किसे इत्या अत्यांत ठेक है बेहद या अत्यांत तो अमित सब्दका बिलोम क्या बनेगा इसका बनेगा अमित का बनता है परमित क्या बनता है परमित बनता है और स्वी मित भर और स्वी हो जाएगा अगला है अनुलोम सब्दका बिलोम अनुलो मतलब होता है उपर से नीचे की ओर आने वाला प्रतिलोम हो जाएगा नीचे से उपर की ओर जाने वाला अगला कोशन है परिश्टरम का विलोम अब यह तो बताई सकते हो ना भी परिश्टरम तो बताई सकते हो परिश्टरम का विलोम परिश्टरम कर रहे हैं भाई अब तो तो पर तो यह किस साम चाहिएगा से यति नमबर और तो किया थाईटेभिट झाल आपका आरंभ और इसका इती हो जाएगा मतलब समाप्त होना ठीक है यह तो चालू और खत्म होना की बात हो गई नहीं अपर आथ मतलब होता है कर सकते हैं कि आरंभ तो इसका समाप्ती हो जाता है इती हो जाता है जिसे गड़ेस होता है शिरी गड़ेश, स्टार्ट हो गया इट सिरी, तो इसी प्रकास हो जाएगा अथ मतलब आरम इति मतलब यहाँ पर कर सकते हैं समाप्ति वहाँ पर ठीक है, तो यह हो जाएगा अगला कोशन दिया है, अभिग का विलूम अभिग का विलूम बताना है अगला है कृतक गेका विलूम कृतक की मतलब होता है उपकार मानने वाला इसका मतलब उपकार ना मानने वाले को बोलते हैं क्रतग ठेके क्या बोलते हैं कृतग अप्सनाप का सी हो जाएगा अगला है संकीड का विलूम मतलभ होता है किसी की अप रचा करने वाला ठेके संकीड का हो गया तो उसका मतलब इसका क्या हो जाएगा विश्तिरौन होजएगा आपका जब किसी से लगाव होता है उसे अननरक्ति बोलते हैं जब उसे दूर हो जाता तो विरक्ती बोलते हैं अगला कोर्शिन आपसाफेच जायगा परचाण materウム थे और साफेच मतला होता है किसी की अपेच्छा करने वाला सापेच्छ मतला होता है किसी की अपेच्छा करने वाला तो उसका जो विलूम बनेगा निरपेच्छ बनेगा अगला कोशन है विग्रह का विलूम बताईए विग्रह का विलूम जोड़ना तो आपसे आपका ए हो जाएगा नेस कोशन आपसे एक ला दिया है किने में लेकित में से कौन सा विलोम युगम तुरूटी पूर्ण है तुरूटी पूर्ण पूछा गया है यहां पर दिया है आप एच्छा का उपेच्छा अग्रच का अनुज और उन्नत का और प्रदान तो गल्ती आपकी मिलग़े सी नंबर में उन्नत का उन्नत दिया है देखो उन्नत उन्नत का होता वोता है ने होता हुट यह होता आपका समझ में आया आगला कोशन आप से पूछा गया है पर कि मोटे काले च्पका जो सब्द च्पे हुए है ठीक है तो यहां sacrifices विलोम बताना है विलोम बताना है किसका अभिग का यहाँ पर अभिग बताना है अभिग का आपसे विलोम पूछा है और अभिग का विलोम क्या हो जाएगा अनभिग हो जाएगा से नमबर अनभिग हो जाएगा ठीक है अगला question आपसे पूछा गया है आपर कि मोटे काले जो अच्छा रहें सिधा सिधा आपर देखिए यहाँ पर जो दिया गया है आपका संपन्य का विलूम संपन्य का विलूम क्या होता है भई देख लिजी भई संपन्य का विलूम यह दिया है आपका संपन्य और संपन्य का विलूम होता है विपन्य क्या होता है विपन न होता अप्सन B हो जाएगा अगला है विस्तार का विलूम संचेफ हो जाएगा क्या हो जाएगा भई संचेफ हो जाएगा अगला कोशन है गरिमा का विलूम गरिमा का विलूम होता है लगिमा तीके गरिमा का विलूम क्या हो जाएगा लगिमा हो जाएगा option आपका B हो जाएगा अगला question दिया है मौखिक का विलूम मताइए भई मौखिक का विलूम मौखिक का विलूम मताइए मौखिक का विलूम चलिए मौखिक का विलूम क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर क्या बनेगा भई अनात का अनात का होता है सनात अनात का होता है सनात देखिए अनात का मतला होता है असहाय या जिसका कोई मालिक या कोई सहारा ना हो ठीके तो अनात का हो जाएगा सनात ठीके अगला कोश्चन आप से दिया गया है यहां पर अलपक की का विलूम बताईए अलपक की का विलूम क्या हो जाएगा चलिए यहां पर अलपक की का विलूम हो जाएगा सरवग्य हो जाएगा बिल्कुल सही है अच्छी तयारी है बहुत अच्छी तयारी है चलिए सकरात्मक का विलूम बताईए सकरात्मक क्या हो जाएगा नकरात्मक हो जाएगा ठीके ए नमबर नकरात्मक हो जाएगा next question है सम्मुक का विलूम बताईए सम्मुक का विलूम सम्मुक का विलूम बताना है भई इसका किया होज़ाइगा क्या बनता है मिलोम क्या बनता है आफसन आ ही गर है अगला कोईशन है उर्वर का विलोम सब्सक्पा इए गरॉइर का भी घूरूम बताईए थोक मतलब होता है क्या धेर यह कह सकते हैं जहां इकठा हुआ बहुत होता है तो थोक का विपरीत होता है परचून परच्वोन में क्या करते हैं न एक-एक चीजे लोगों को देते हैं न तो उस प्रकास से आपका क्या हुझा बन जाएगा अगला कोष्ण दिया गया है कि भूषण का बिलोम होता है दूसण भूषण का विलूम होता है दूसराण भूषण का मतलब होता है गहना या कैसकते हैं जेवर और इसका जो विलूम बनता है वो आपका दूसराण बनता है option आपका C हो जाएगा अगला question है अवणी का विलूम सब्द होता है अवणी का विलूम, अवणी मतलब होता है धर्ती क्याद रखे, अवणी का मतलब होता है धर्ती, और धर्ती का जो आपको कह सकते हैं विलूम बनेगा वो आपको बनेगा आकास मतलब अंबर, तो अवणी का हो जाएगा अंबर, अवणी का विलूम अंबर next question है, कि हे का bilingual सब्ड़ वता ही हे, हԵ का 몇 लब होता है, घरणित या तुछ हे, हे मतलब क्या होता है, घरणित या तुछ होता है, तो इसका जो birlikte बिलूम आपका बनेगा, वो आपका बनेगा ग्राह, ठीक है, हे का bounce हो जाएगा, ग्राह option आपका D हो जाएगा नेस question है, मरदुल का विलूम बताईए, मरदुल, मरदुल मतला होता है कोमल या मुलायम ठीक है, मरदुल मतला होता है कोमल या मुलायम, तो मरदुल का जो विलूम बनेगा, वो आपको बनेगा कटोर क्या बनेगा कठोर बनेगा ठीक है अगला कोशन है रेडात्मक का विलोम बताईए रेडात्मक का विलोम क्या हो जाएगा आपका धनात्मक हो जाएगा सिंपल सा है ठीक है रेडात्मक अगला है कलुस का विलोम बताईए कलुस का विलोम निसकलुस ठीक है कलुस मतलब क्या हो आज़ता है क्या बहुत दिनों से चले चला आने वाला बहुत दिनों से चले आने वाला एक कहसकते हैं पराथन कह सकते है ना चीरंतन का विलॉम गला आपको बनेगा नस्वर क्या रजा GeOoh 8 लोग होते न बाहर निकल जाते हैं जंगलों में चले जाते हैं और सन्यासी का जो विलोम मनेगा वो ग्रहस्त बन जाएगा ठीक है अगला कोश्चन है स्वकिया का विलोम सब्द बताईए स्वकिया मतलब होता है वह विवाहित इस्त्री जो अपने पती से प्रेम करती हो ठीक है स्वकिया का मतलब क्या क्या आधिकार का विलूम बताइए एका आधिकार का विलूम एका अधिकार का विलूम एका अधिकार है तो क्या प्र embrace का सर्वाधिकार हो जायए है शिरीगडेश का कि विलूँ जो समाप्ति मतलब इत्सिरी हो जाएगा है अतिसिरी हो जिएगा अकरषण का विलूम मता हीं या इद रखे बहु संख्यक होता ठीक है बहु संख्यक अगला कोर्शन है कि उपमान का विलोम आपने अलंकार पड़ा होगा उपमे उपमान है ना तो उपमान मतला होता है जब किसी वस्त जिससे उपमा दी जाए ठीक है जिससे उपमा दी जाए उसे उपमान बोलते हैं तो इसका जो मतला कि हैं इसतोल होता है मंदर के क्या होता है दुरुत हो जाता है अगला कोर्शन है सूचम का विलोम बताईये सूचम का विलोम होता है इस्थोल अगला है अधुनातन पृरातन हो जाएगा तो इसका प्लाए हो जाएगा प्ललाय आपका बी हो जाएगा निमने खितमें से जो जोडा विप्रीत नहीं है उसे चुनिये यहां पर देख सकते हैं कि आयक का अब्याइब होता है सहरल का कथिन होता है और व्रस्टी स्रस्टी दिया है जो की गलत है यहाँ देखें व्रस्टी का होता है अना व्रस्टी ठीक है यहाँ पर D नमबर आपका हो जाएगा यहाँ पर दिया है स्रस्टी व्रस्टी देखो व्रस्टी का होता है क्या है व्रस्टी का होता है अना व्रस्टी व्रस्टी मतल मतलब थोड़ा बंता है ऄंसरे अगला अन्तरंग अंतरंग अंतरंग ऑंतरंग कसे देजियो आई है और वीडियो लाइक कर दीजिए सभी लोग पहले है चलिए सभी लोग पहले वीडियो लाइक कर दीजी इतना वड़ा वीडियो बनाते हैं आपको टॉपिक ऑज यहां पर एंदी कंप्लीट कर आ collectors को लगता तो है कि हम विलोम बताईए अनागत का विलोम अनागत का विलोम होता है क्या आगत होता है ठीके 89 कॉप सनाप का डी हो जाएगा आगत उत्तम का विलोम बताईए उत्तम का विलोम होता है आधम क्या होता है उत्तम का विलोम होता है अधम होता है निरस का विलोम बताईए नीरस का विलोम नीरस मतला होता है रस हीन यह कह सकते हैं फीका नीरस का मतला होता है रस हीन या फीका और इसका विलूम जो बनता है वो बनता है सरस ठीके या रसीला है ना तो इस प्रकार से नीरस का विलूम हो जाएगा सरस अगला कोशन दिया है देखो नीरस का हो जाए सरस होता है याद रखेगा ठीक है चलिए अगला कोशन आपर दिया गया है कि मुख्य का विलूम बताईए मुख्य सद्द का विलूम मुख्य का विलूम पानवे मुख्य का विलूम मुख्य का विलूम होता है आपका गौड क्या होता है गौड option आपका C हो जाएगा अगला है कि महान का विलूम सब्द बताईए महान का विलूम महान का विलूम होता है चुद्र क्या होता है चुद्र होता है option D हो जाएगा अगला question दिया गया है धनवान का विलोम बताईए धनवान जो धनवान हो और उसका विलोम हो जाएगा अकिंचन तो धनवान का विलोम अकिंचन हो जाएगा A number next question है उद्धत का विलोम सब्द बताईए उद्धत का विलोम बताना है 95 उद्धत का विलूम सब्द और उद्धत का विलूम हो जाएगा 100 में हो जाएगा यहाँ पर 100 में हो जाएगा next question है कि मूँक का विपरित सब्द होता है मूँक मूँक का विपरित क्या होता है वाचाल होता है याद रखिए वाचाल option आपका D होजएगा वाचाल अगला है सही विलूम सब्द चुनिए अरवाचीन अरवाचीन का क्या होता है वई अरवाचीन का क्या होजएगा आपका तो अरवाचीन का होजएगा प्राचीन क्या होजएगा प्राचीन option आपका C होजएगा सही विलूम बताना है मानव का विलूम मानव का विलूम दानव क्या होता है दानव अगला है विपिरित बताना है सोसक का विलूम सोसक का विलूम हो जागा पोसक हो जागा ठीक है सोसक का विलूम पोसक हो जागा अगला है करतग्य का विलूम क्रतग्य का विलूम होता है क्रतग न होता है अगला कोश्चन है कि विपत्ति का विलूम मताईए विपत्ति आ गई तो विपत्ति का संपत्ति अपस्टन आपका डीव हो जाएगा अगला है अनुराग का विलूम अनुराग का विलूम अनुराग का होता है विराग अप्सन आप कसी हो जाएगा विराग दच्छिन का विलोम मताईए दच्छिन का विलोम होता है पस्चिन मत बता देना पस्चिन मत बोलिये भाई दच्छिन का विलोम होता है वाम मतलब उत्तर ठीके दच्छिन का होता है उत्तर, उत्तर मतला वाम, C नमबर, अगला है आसा का विलूम मतला ये, आसा का विलूम, आसा का होता है निरासा, ठीक है, B नमबर हो जाएगा, निरासा हो जाएगा, अगला है परोच का विलूम, परोच का विलूम, परोच का विलूम क्या होता है, प्रत्यच, ठीक है, प्र तत्सम सब्दों की जोड़ी नहीं है यहाँ पर तत्सम सब्दों की जोड़ी पुछा है नहीं सद्द दिया है यहाँ पर पहला पॉइंट दिया है कि कर्म विद्या दधी भाद मत्स म्रग ग्यान छेत्र यहाँ पर तत्सम सद्दों की जोड़ी जो आपकी सही नहीं है वो आ सब्सक्राइब, यहाँ पर देख सकते हैं कि तदभो सब्द में पता है हांत है और अंग्रेज है लेकिन जो तसकर है यह तसकर सब्द आपका तत्सम है ठीके तत्सकर जो है यह तत्सम सब्द है और इसका जो तदभो बनता है वो इसमगलर बनता है क्या बनता है इसका तदभो इसमगलर बनता है ठीक है चलिए दोस्तों नेश कोश्चिन को आते हैं कोश्चिन आप शेकला है कि कैवर्थ सब्द का तद्भो सब्द बताईए कैवर्थ सब्द का तद्भो कैवर्थ सब्द का तद्भो जो बनता है वह आपका बनता है क्या जवाब देते चलिए भाई यहां पर कैवर्थ सब्द का तद्भाव बनता है keyword क्या बनता है सत्यों keyword बनता है option आपका B हो जाएगा next question है कि गरद सब्द का तद्भाव रूप बताइए ग्रद सब्द का तदभव रूप क्या बनेगा ग्रद का तदभव और याद रखे ग्रद का तदभव आपका बनता है क्या क्या बनता है गधा गीध बनता है ठीके ग्रद का तदभव बनता है गीध ठीके और जो गधा होता है ठीके गधा गधा का बनता है गरधाव तो यहाँ पर गरध मत बहुता है गरधाव होता है यहाँ पर गरध का पूछा था जो कि गीध हो जाएगा नेश कोशन दिया गया है मक्खी का तस्वम रूप बताईए मक्खी का तस्वम मक्षी का तर्सम आपका क्या होता है भई मच्छी का होता है ठीक है मच्छी का और मच्छी का किस प्रकार से सही होगा A और D सही होगा तो याद रखें आपका D सही होगा मच्छी का इस प्रकार से सही होगा नेस कोशन आगया है साथ ही वहाँ पर स्क्रीन पर इन निम्निखित में से कौन सा सब्द तद्भाव नहीं है नहीं सब्द दिया है सातियों तो तद्भाव सब्द आपका यहां पर नहीं है कौन सा तो यहां पर दुवार है गिरिष्टी पौँ यह तो नहीं है बी नंबर यहां पर सायम यह जो आपका है यह तसम ह इस प्रकास से कॉन हो जाएगा सातियों. ओप्सन से B बनेगा निस योеч सब्द का तदभा सब्द बताए करंसर आपको इसका देखने मिला था कि चौपड़ का जौब रंताए कर बनता है कप्ड़ा वनता है Next question दिया गया है हल्दी सब्द का तस्सम सबका जवाब यहाँ पर आना चीए हल्दी सब्द का तस्सम क्या बनेगा सातियों तो हरिद्रका बनता है या हरिद्रा बनता है बच्चों में confusion होता है हरिद्रा या हरिद्रका तो याद रखे सातियों हल्दी का तस्सम रूप जो का तस्सम बनता है क्या सात्यों जवाब देते चलिए फटा-फट देना एंसराज हुलास सब्द का तस्सम आपका उल्लास बनता है याद रखिएगा ओप्सन टी हो जाएगा उल्लास निस कोश्चन है नारियल सब्द का तस्सम चलिए सात्यों नारियल सब्द का तस्सम यहां यहाँ पर और यहाँ पर आपका जो जवाब 12 हो जाएगा option right आपका नारिकेल क्या होगा नारिकेल option आपका A हो जाएगा चले साथियों अगला question है sing सब्द का तस्सम बताईए sing सब्द है इसका तस्सम बताना है SING सbd का तर्सम अताना है साथियो चलिए यहांपर SING का होता है strung होता है strung और कौन सा यह वाला strung आपका होगा यहापर इसको मतलगाईएगा इसको लगाना यह आपका यहापर strung हो जाएगा पूरा पूरा सा बनेगा यहापर ठीक है अगरा कोश्चन निम्लिकित में से कौन सा सब्द तस्सम है चलिए साथियों आपर दीजिए जवाब कि तस्सम सब्द आपका कौन सा है यापर चौदा का जवाब पूछा है तो यहाँ पर इसकंद है इरसा है, कपोथ है और हल्दी है यहाँ पर देखिए साथियों आपर आपके जवाब जो हल्दी तस्सम नहीं है तो इसका उतलब तस्सम पूछा है तो यहाँ पर यह भी तस्सम है यह भी तस्सम है यह भी तस्सम है लेकिन हल्दी जवाब का है यह आपका तस्सम है और इसका हरिद्रा बनता है तो डी आपसा इसका जवाब हो जाएगा यहाँ पर बी आमका जो अंसर यह आपका गलत है यहाँ पर डी नमर आपका होगा तस्सम नहीं है यह आपका तत्वा होगा ठीक है चलिए साथ ही उन्देश कोश्चन के जवाब देना है कि नहीं कित्मेस आपसे कौन सा सब्द तत्सम है यहाँ पर आपसे तत्सम सब्द पूझा है और तत्सम सब्द आपका क्या बनेगा यहाँ पर सही चलिए तत्सम सब्द आपका कौन है पंद्रा का जवाब हो और पंद्रा को ऑप्शन राइट आपका जवाब यहाँ पर देख सकते हैं जो यहां पर जवाब सही क्या होज़ेगा आपका 16 का उप्सन राइट आपका जवाब यहां पर आपका होज़ेगा जो आपका तद्भव है वो आपका है आपका निडर ठीके क्या है आपका निडर निडर का जो आपके सकते हैं तत्सम बनता है, वो निर्दे बनता है, निर्दर, ठीके, निर्दर का तत्सम बनता है, निर्दर, ठीके, तो आपसन आपका B हो जाएगा, नेस्ट कोशन दिया है, गधा का तत्सम, अभी हमने वैता है था, गधा का जो तत्सम बनता है, क्या बनता है, यहाँ पर जबाब हो जाएगा आपका तो गधा का होता है गर्धब गर्धब सही लिखा जाएगा आपका डी नमबर चलिए साथियों नेस कोशन दिया है कि प्री का तदभाव सब्द बताइए प्री का तदभाव सब्द नहीं है चलिए साथ यहाँ पर तस्थम सब्द नहीं है यह पूछा गए आप से चलिए यहाँ पर तस्थम सब्द नहीं है और यहाँ पर 19 को और आपका जवाब आपका हो जाएगा तस्थम सब्द नहीं है तो तस्थम सब्द में देखिए कुसुम भी होता है मुष्का और वन्स लेकिन जो नेह है यह आपका याप पर तदभव है इसका जो तस्रम बनता है वह आपका इस नेह बनता है इसका तस्रम इस नेह बनता है option right D हो जाएगा अगला question आपका पूछा गया है सतियों कि निम्रिखित में से कौन सा तदभव सब है तदभव चलिए यहाँ पर जवाब आपका तदभव हो जाएगा आपका कौन सा ए नमबर पंक पंक जो आपका यह तदभव है और इसका जो तस्रम बनता है वह आपका बनता है पच्छ क्या बनता है पच्छ बनता है सातियों ठीके ए नमबर चलिए पच्छ का तदभव आपसे पूछ लिया है जो कि अभी अमन में ताया तो जवाब हो जाएगा आपका पंक हो जाएगा जो कि option C हो जाएगा ठीक है चलिए साथ हो next question है ससूर का तर्सम सब्द बताईए ससूर का तर्सम ससूर का तर्सम क्या हो जाएगा तो यहाँ पर यह जो सा है इसको हटाईए और यह वाला सस जुड़ जाएगा तो आपका जो बनेगा वो आपका ससूर होगा यहाँ पर याद रखे यह वाला सा हटाईगी यह वाला सा आपका लगाया जाता है और ससूर का तर्सम मनता है स्वसूर स्वसुर जोकि आपसन आपके याँ पर सी सही हो जाएगा नेस्ट कोईशन है तदभाव सब्द निर्दिश्ट कीजिए यहाँ पर तदभाव पूछा गया है और आपका तदभाव जो बनेगा सही क्या बनेगा चलिए साथियों तदभाव सब्द पूछाए और तेज का जो जवाब हो जाएगा आपका आपसन राइट यहाँ पर जवाब आपका तदभाव सब्द पूछाए जोकि आपसन आपका ए हो जाएगा आधा आधा यहाँ पर आपका तदभाव है ठीके और इसका जो तदभाव मनता है और दबनता है इसका तस्सम अर्द बनता है याद रखेगा ठीके चलिए निस कोशन है कि तस्सम सब्द है तस्सम यहाँ पर पूछा है कौन सब्द यहाँ पर आपका तस्सम है 24 का ओप्शन राइट आपका होज़ेगा तस्सम यहाँ पर A-Number किलिस्ठ किलिस्ट जो आपका है ठीके A number आपका जो है किलिस्ट यह आपका यहापर सही हो जाएगा ठीके किलिस्ट आपका जो है यहापका तस्सम है ठीके चलिए साथ यह निस कुर्शन चूरन का तस्सम बताएगे चूरन का यहापर तस्सम बताना है आपको और चूरन का जो तस्सम आपका बने का क्या बन जाएगा विल्कु सही जवाब आ रहा है यहां पर विल्कु सही है very good option right आपका 25 का हो जाएगा आपका B number चूरन होता है ठीके चूरन होता है जो कि option B सही हो जाएगा अगला कौन सा तस्सम सब्द नहीं है चलिए यहां पर जवाब सही क्या हो जाएगा भई यहां पर जवाब सही क्या हो जाएगा तो तस्सम सब्द आपका नहीं है 26 को option D रात रात जो आपका है यह तद्भो है और रात तरी इसका कह सकते आपका तस्सम बनता है चलिए नेस कोशन है तिक्त का तदभाव सब्द तिक्त का तदभाव सब्द आप से कुछा गया है कि तिक्त का तदभाव क्या बनेगा सही जवाब यहाँ पर तिक्त का जो तदभाव बनता है तीता बनता है ठीके option right आपका जवाब हो जएगा आपका a number चलिए next question दिया है कि उत्पत्ति के आधार पर सब्दिके कितने भेद होते हैं उत्पत्ति के आधार पर सब्दिके जो भेद होते हैं याद रखी गवब आपके 4 होते हैं तसम, तद्बो, देसज, बिदेसज ठीके, सुद्ध आपके यही 4 होते हैं जोडने को तो 5 हो जोड़ देते हैं संकर सब्द, बलकि वो mix हो जाता है main आपके 4 ही आपको यहाँ पर रखेंगे ठीके, चलिए साथ यह next question दिया गया है question आपसे यहाँ पर कह रहा है कि संसकत के ऐसे सब्द जिसे हम जियों कात्यों प्रयोग में लाते हैं कहलाते हैं यहाँ पर दिख सकते हैं संसकत कैसे सब्द जिने हम जियों कात्यों प्रयोग करते हैं उन्हें हम बोलते हैं क्या उन्हें तस्सम बोलते हैं ठीके, तस्सम बोलते हैं option आपका यहाँ पर A हो जाएगा और यह question अभी पूछे गए ठीक जामे ठीके चलिए अगला question दिया गया है इनने मिकित में से root सब्द कौन सा है root सब्द मतलब होता है जिसका हम लोग खंडन नहीं कर सकते हैं उनको अलग नहीं कर सकते हैं और अलग कर भी लिया तो उसका अर्थ नहीं निकाल सकते हैं ठीके तो यहाँ पर देख सकते हैं 30 का जवाब आचुका है option D हो जागा पसू तो पसू जवाब का है यह root सब्द है इसको अलग करेंगा तो कोई किसी का अर्थ नहीं निकलेगा समझ में आया next question दिया है कि सब्द रचना के अदार पर बताएगे कि कौन सा सब्द योग root सब्द है योग root सब्द मतलब बहुबरी समास होता है योग root सब्द को बहुबरी समास कह सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं योग रूट सब्द है जिसका विशेश अर्थ निकल ला है 31 का जवाब जिसका D आ रहा है बिल्कुत सही है D हो जाएगा जलज और जलज बोलते हैं आपको कमल को ठीक है कमल को ये विशेश आपको हो जाएगा तो आपका योग रूट सब्द हो गया कौन सा D नमबर नेस्ट कोशन रूट सब्द रूट सब्द जिनको हम लोग अलग नहीं कर सकते हैं है ना और अलग नहीं कर सकते हैं इसका मतलब आपका जवाब क्या हो जाएगा 32 में यहाँ पर जवाब आपका 32 को उप्शन राइट आपका डी हो जागा वैभाव फिके वैभाव तो यहाँ पर अगर अलग भी करेंगे तो किसी का आर्थ हम लोग नहीं निकाल सकते लेकर अगर इसमें किसी को अलग करेंगे तो जल सब्डा पर निकाल आ रहा है नो यहाँ पर जिसको आर्थ अलग करें जिसको हम लोग तोड़े और और अर्थ निकले उसे मौडर सब्द करेंगे ढीनल मुर परिच्छा सब्द निम्रिखित वर्गों में से किस वर्ग में आता है परिच्छा परिच्छा जो आता है वो किस वर्ग में रखेंगे साथियों 33 का option right जवाब हो जगा option right आपका यहाँ पर यह नमबर इसे हम लोग तर्सम यह तर्सम के अंतर गताता है परिच्छा चले साथी ओं magistrate सब्द कैसा है magistrate सब्द जवाब का है यह कैसा सब्द है magistrate 34 का जवाब यहाँ पर आपका आ रहा है जो की magistrate आपका है यह विदेशा सब्द है ठीक है कैसा सब्द है विदेशा सब्द है option आपका डी सही हो जाएगा चले साथी ओं next question किने मिल्कित में से कौन सा सब्द देशाज है देशाज सब्द आपका यहाँ पर कौन सा है चले यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा सही जवाब देशाज आपका यहाँ पर डी नमबर हो जाएगा लोटा लोटा जो आपका है यह आपका कैसा है भई यह आपका देशाज सब्द है देशाज मतला होता है जो अपने देश में उत्पत्ती होई हो ठीके चलिए अगरा question दिया है कि स्वतंत्र सत्ता धारण ना करने वाले सब्द क्या कहलाते हूं स्वतंत्र ना हो स्वतंत्र सत्ता ना हो स्वतंत्र ना हो चलिए साथियो इसको जवाब देना है आपका जवाब सही क्या हो जाएगा आपका 36 option right आपका हो जगा B number योगिक योगिक सब्द होते हैं दो या दो से अधिक सब्दों के मिलने से ही आपकी योगिक बनते हैं साथियो ठीके तो जवाब यहाँ पर आपका क्या हो जगा आपका B number चलिए साथियो योगिक सब्द यहाँ पर बताना है योगिक सब्द चलिए योगिक सब्द आपसे पुछाए योगिक मतलब दो या दो से अधिक सब्दों के मिलने से बना होगा कौन सा बना है यहाँ पर तो यहाँ पर विद्याले विद्याधन आले विद्या धन आले यहाँ पर देख सकते हैं विद्या आले जुकी अपसन आपका होज़ेगा C number नेस्ट कोश्चन है प्रयोगी की द्रस्टी से सूच मांतर ब्यक्ति करने वाले सब्द क्या कहलाते हैं सूच मांतर जो ब्यक्ति करते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं सातियों सूच मांतर तो यहाँ पर सही जवाब होज़ेगा 38 आपको यहाँ पर B number समन अर्थक बोलते हैं उन्हें ठीके B number चले योगिक सब्द कौन सा है योगिक सब्द योगिक सब्द अर्थाद दो से अधिक सब्दों से मिलकर बनने वाला हो तो सही जवाब होज़ेगा सातियों विल्कुल सही जवाब आ रहा है यहाँ पर option right आपका होज़ेगा कौन सा B number ठीके पाट साला चले नेस question दिया है कि विभावरी किस प्रकार का सब्द है विभावरी विभावरी किस प्रकार का यहाँ पर सब्द है चले यहाँ पर जवाब आपका सही होज़ेगा option right आपका यहाँ पर ए नंबर यहाँ आपका तस्रम सब्द है ठीके तस्रम सब्द है यह नमबर आपका हो जाएगा विभावरी मतलब रात होता है ठीक है साथियों चलिए योग रूट सब्द बताईए कौन सा है योग रूट सब्द मतलब विशे सथ निकालने वाले सब्द चलिए यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा तो देख सकते हैं लंबोदर जो की गड़ेश भगवान जी को बोलते हैं है ना तो आपका जवाब अपका सी हो जाएगा साथियों नेस्ट कोचन दिया है कि नीचे दिए गए विकलपों में से तत्सम सब्द के चैन कीजे तत्सम सब्द भई तत्सम सब्द जो आपके होते हैं संसकत सब्द होते हैं बिलकुल सई जवाब आ चुका है यहाँ पर आपका ओप्सन आपका हो जगा बीग बबी नंबर गोधू इसका होता होता है तत्सम के चलिए सातर्यों नेची है कि नीचे दिए विकलपों में से तत्भाँ सब्द के चैन कीजिए ऑप पूछाए कैसे जयरा आपका 43 में तदभाव सब्द आपका हो जाएगा मुह ठीक है और एक पॉइंट यहां भी चांद की बिंदी मिल जाए वह हमें इसा तदभाव होता है जैसे अंधा अंधेरा है ना आंधी और जितने भी चंद की बिंदी हुँ आपको हमें इसाब को तदभाव ही मिलेगा ठी अजितने हैं योगिक बोलते हैं ठीक है 44 कॉप्सण आपका ४ Berni सही हो जाएगा चले साथियो क। i am इंदी सब्दों कि उत्पत्ति का पता नहीं चलता है उन्हें क्या कहते हैं क्या कहा जाता है कि चलिए जवाब यहाँ पर 46 option right आपका यहाँ पर C हो जाएगा देशत सब्द ठीके क्या हो जाएगा देशत सब्द हो जाएगा देशत सब्द चलिए यहाँ पर next question आपका है कि वकील किस भासा का सब्द है वकील किस भासा का सब्द है वकील और याद रखिए वकील जो आपका है तस्सम सब्द है तस्सम सब्द पूछाया और तस्सम सब्दाब का क्या होगा चलिए सातियों आपर तस्सम सब्दाब से पूछा गया है चलिए यहाँ पर तस्सम सब्दाब का जवाब क्या होजेगा सही जवाब होजेगा 48 को आपका D यहाँ पर तस्सम सब्दाब का दिया है यह अंगी ठीका तरस्व सब बताईये ऑंगी ठीका चवाब सब्सवें और्यकर यहां पर जवाब ङया। वह आपका सही हो जगा आपका c number आगनिस्ठी का यहां पर राचडा दिया है ठीक हो इसे नहीं है आगनिस्ठी का आपको होता है ठीक है चलिए साथियों next question दिया है कि निम्रिकित में से कौन तद्भो सब्द है तद्भो सब्द की पहँचान करना है साथियों यहां पर चलिए यहां पर 50 का जवाब आपका हो जगा जो तद्भो सब्द है दिखिये दिनकर दिवाकर प्रभाकारी तो तद्सम है लेकिन सूरज सूरज यहां पर आपका कैसा है यह तद्भो है और इसका तद्सम बनता है आ next question आप से अगरा पूछा गया है कि नेमलिकेत मेंसे कौन सा सब्द तत्सम नहीं है चलिए साथी हो 51 का जवाब दीजे तत्सम सब्द नहीं है और तत्सम सब्द नहीं है इसका मतलब तद्भा होगा और तद्भा जो आपका होगा चांद की बिंदी मिलेगी जो कि अभी हमने बताया था तो option आपका होज़एगा आपका A number नेस्ट कोच्छन दिया है कि मिलकीत में से तद्सम सब्द बताएगे तद्सम सब्द 52 का जवाब यहाँ पर तस्थम सही हो जाएगा यहाँ पर मुख जो आपका है यह आपका तस्थम में साती हो option C हो जाएगा ठीके तस्थम नेस पोश्चन आपका दिया है तदभाव सर्द बताना है तदभाव और तदभाव की अब हमने बता है जहां भी आपकी चान्त की बिद्धी मिल जाए वह हमेशा क्या होता है तदभाव होता है जो की option आपका डी हो जाएगा एचान बिल्कुल बिल्कुल पक्की हो चुकी है चलिए अगे सिंगार सब्द का तस्थम, सिंगार सिंगार का तस्वम आपकर क्या होता है स्रंगार और यहाँ पर जो स्रंगार बनेगा वो यह वाला स्रंगार बनेगा यहाँ पर तिके सातियों स्री नमबर नेश कोचन है हल्दी का तस्वम इसका जवाब गलत मत करियेगा अभी हमने बताया था हल्दी का तस्वम क्या बनता है साथियो हरिद्रा बनता है ठीके B नंबर हरिद्रा हो जाएगा चलिए नेश्कोचने गेहुं का तस्वम गेहुं का तस्वम क्या बनता है गेहुं का गोधूम बनता है गोधूम और गोधूम कौन सा सही हो गए यहां पर चपन में आपका ए नंबर आपका हो जएगा गोधूं निश को चैन달 का तंसम magnes sake का जो आपका हो जाएगा खंडगरा होता है क्या होता है सातियों का फ़न्डगरा होता है आपका कर्मकारक समास त्य क्या आपने कर्मकारक समास पढ़ा है नहीं पढ़ा है ठीक है अगला कोशन है इस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं बताई गई कि कौन सा समास है जिन में दोनों पद प्रधान होते हैं दोनों पद प्रधान जो होते हैं वो आपके होते हैं दोन्द समास दोन्द समास अब देखिए दोनों पद प्रधान पूछ लिए तो इस से दुख सुख है ना और नर नारी और सब दिल लगभग आपको छुपा होता है राधा क्रष्ण राधा और क्रष्ण यह आपको ओते हैं ठीक है अगरा कोच्छन है किस समास में प्रथम पद संख्या वाची तथा अंतिम पद संग्या होता है या वह आपका कौन सा है तो क्या वाची होता है पंचवटी चोराहा है ना चोमासा ऐसे सब्द होते हैं अगला कोच्छन है गुर्देव में समास बताईए गुर्देव में समास बताना है गुर्देव में और गुर्देव में समास क्या होगा भाई यहाँ पर गुर्देव महात्मा गुर्देव अना ऐसे जो सब्द आपको देखने को मिलेंगे यह आपके होते हैं आपकी कर्मधारे समास में ठीक है, option आपके यहाँ बड़ी हो जाएगा कर्मधारे समास हो जाएगा, ठीक है फास्ट अंसर दीजिए भाई सभी लोग अगरा question है 12 सिंगा में समास बताएए 12 सिंगा इसका जवाब दीजिए तक समझेंगे का आपको यहाँ पर समास आ रहे हैं ठीक है, 12 सिंगा और याद रख़े 12 सिंगा, अर्थात 12 सिंगा जो होते हैं एक विसेश हिरण के ही पास होते हैं और यहाँ पर कह सकते हैं की एक भी सेश ही आपका हिराण होगा इसलिए उसे अम लोग बहुपरी समास में रखते हैं तो seven कोप्षन राइट्ब क्या हो जागा यहाँ पर एनमबर हो जागा बहुपरी समास ठीक है बहुपरी समास अगला है कर्मधारे समास का उधारण बताई कर्मधारे समास का उधारण अब यहां पर आठ नंबर में अगर पहचान करते हैं कि नहीं है कौन कर्मधारे है तो इसका मतलब आपको यहां पर आ रहा है ठीक है तो यहां पर कर्मधारे समास जो आपका है देखिए आपका स मतलब सफेद सफेद मतलब कर सकते हैं यहां पर बीसेश और बीसेशन न हो जाता है करमधारे समास होता है यहां पर सब्कार से हो जाएगा नेक्स कोचन दिया आपसे आपर कि पर्मानंद में समास बताइए पर्मानंद में समास पूछा गया पर्मानंद और पर्मानंद में भी आपका जवाब क्या होजेगा आपका तो यहां पर आपको option B होजेगा कर्मधारे समास ठीक है पर्मानंद में भी आपका आपका होजेगा कर्मधारे समास प को कर्मधार समास में मिलेंगे परमानंद परम है जो अनन्दまだ nila अई आई जुग हो जाए है जितने भी महा न boosting वह आपका यहांपर पर कर्मधारे समास होगा ओप्सन आपको यह हो जाएगा ठीक है जो नए बच्चे हैं वो लोग ट्रिक और पॉइंट को ध्यान देते जाएं पुराने बच्चों को तलगवग तैयार ही है तभी जब फटा फटा रहे हैं जिसमें कोई प्रधान नहीं होता है तथा अन्य अर देके जैसे दस अनन होता है दस है आनन जिसके अर्थार रामड चतुर भुज अर्था चतुर भुजाएं चार भुजाएं हैं जिनके अर्था भगवान विश्णुम तो इसमें से बहुगरी समास में मैक्सिम्म जो बड़े अर्था भगवानों के नाम ऐसे वड़ यह तो आपका है यह तत्पुरस यह में भी understand a Let no ओन में जिसका जन्म यहां पर आ अ सब्द लिखा है जो किए अपका उपसर्ग है और कोई भी सब्द जो आपका होता है है वह आपका क्या होता है tu annes आपका कैसे कि अब्याई बहुत समास होता है अब्या होता है आजन मतलब होता है जन्म भर है ना तो इस प्रकार से यहां पर जो सी नंबर है यह आपके यहां पर कौन सा है समास यह अब्याई बहुत समास है ना कि तत्पूरुस समास है तो इस प्रकार से अपका सी हो जाएग अगला कोशन दिया है उपकूल में कौन सा समास है उपकूल उपकूल में बताइए वाई कि कौन सा समास है उपकूल और उपसब्द आपका जो है वह आपका क्या है एक उपसर्ग है उपसर्ग जो होता है एक अब्बे होता है और अब्बे कहाँ पर आपका है सी नंबर आपक समास है इसमें आपको क्या है आपका ये तत्पुर्स अमास संकर्भवान और चंद सेखर किसे बोले आते हैं आपकी संकर भगवान को अथाद चांद किसके सर पर शिव भगवान के है ना तो आपका एक विसे सर्थ निकालेगा और विसे सर्थ किसमें होता है तो आपके बहुगरी समास में होता है है ना अगला कोशन दिया है कि नेमने खित में से दुग समास का उदाना बताएं दुग समास अर्था संख्या बाची होत तो देखों यहाँ पर आपका सही कियांगे आपका कौन साय है अपर A-3-1 और अगला कुष्छन हे आपकर दिया है यथा सीगर, अभी हमने देखा बताया था कि यथा सीगर मतलब क्या होता है समय की अनुसार और यथा यहाँ पर जो आपका है अब्चे और अब्या मतलब आपका अब्याई भाव समास तो अब्याई भाव समास अगला कोशन है चौराहा कौन सा समास है चौराहा चार राहों का जो समाहर होता है उसे हम लोग चौराहा बोलते हैं न तो यहाँ पर चौराहा जो आपका है वो आपका कैसा है संख्यावाची है और सं कर्म धारे समास होगा टेकिंस निर्विवाद में कौन सा समास है तो आपका कर्म धारे समास है option अपके यहांपर यह हो जाएगा चौराहा में तो भी आपका जवाब भी मिला था किसी नवर होता है अगला कौशन है निगमों मेंसे एक समास की दरस्टी असुद है यहां पर देखते हैं कि कौन सा असुद आपका यहां पर भर पेट में दिया है आपका अब्याइग भाउसर यह तो सही है आपका D-Number आपका, यहाँ पर यह युगमा आपका असुद्ध है, ठीके, आगला जिस समास के दोनों ही पद प्रदान हो, उसे क्या कहेंगे, जिस समास के दोनों पद प्रदान हो, यहाँ पर देख लिए, जिस समास के दोनों पद प्रदान होते हैं, उसे हम लोग बोलते है क्या भाई उसे हम लोग बोलते हैं दुँद्ध समास क्या बोलते हैं दुद्ध समास अभी कोश्चन आपका आया था है ना चलिए जितने बच्चे अभी तक वीडियो लाइक नहीं किये हैं तो एक बार सबसे पहले लाइक कर दीजी ताकि हमें भी अच्छा लगने लगे कि ह मेन्स और आपको अगरिफ्टाै कि निया हम मेनत कर रहे हैं आपके साथ थाइपलy मेनत कर रहे हैं तो आप लोग लाइक कर दिया करी अगरा अपको लगता है कि हमको में हुद Newton किल दें रहे हैं रूप आरे टीचिंग को लाइक कर रहे हैं कि अपना Πांट लगता है लाइक करतेえば अपना लगता है कि नहीं आप लोग इतना प्यार करते हैं चले जिस 40 नमबर आप से दिया है कि जिस समास में पहले यह बाद का कोई भी पत्षण नहीं होता है उसे क्या गौर्ड हो उसे क्या कहते हैं उत्तरपत बीशसमास ज焦ाल होता है कि बाद पद प्र्धान हो और जो पहला पहते है वह गौर्ड हो तो उसे हम लोग बोलते हैं क्या 26 का जवाब आपका हो ज Partner पॉर्प नंबर ततपूर्स समास र Megail को स्मास जैसे राज सरा है बच्छे टो एक बार उनसे गलती हो जाती है लिए पुंसे वोता है क्या समास होता है काला गोरा यह सब्द क्या होते हैं लाल पीला यह विसेशन होते हैं और विसेशन जो आपका होता है वह आपका समास कौन होता है आपका करमधारे समास होता है कौन सा करमधारे समास होता है option आपके यहां पर भी हो जाएगा अगला है जिस समास में दूसरा सब्द प्रधान र यहां पर कह सकते हैं रिखांकित आपक नहीं लगा है लेकिं यहां पर गुरु भाई के लिए वो लगा है और सुदामा तो तीज का अपकर जवाब हो साथा अगला है कि लड़की चौलडी पहने है चौलडी मतलब चाल लड़ीओं है ना छाल लड़ी तो यह आपका क्या हो जाएगा संख्या वाच्छी जो होता है उसे हम लोग बोलते हैं दिग समास आपका A हो जाएगा अगला कोशन दिया है कि ने लिखी सब्दों में से कौन सा सब्द बहुवरी समास का उद्वाराण है बहुवरी समास आपसे बताया पूछा यहां पर कहते हैं कि कभी कभी आयोग क्या कर देता है कि चतुर भूज को बहुबरीम कर देते हैं क्योंकि चतुर भूज जाता चार भूजाएं हैं जिनके भगवान विश्ण को तो बोल देते हैं तो जब वो है नहीं है और दिया गया एद्धू समाज तो हम लोग फोकस इसमें करेंगे इसमें देंगे ना और कोई तो हमारे पास चारा है नहीं है और प्रसन को आपको करके सही आना भी है अगर ना भी आपको लगे कि यह प्रसन तुरूटी है तो उसको जरूर करिएगा यह तो उसका जवाब सही माना जाएगा यह तो उस प्रसन को हटा दिया जाएगा ओके अगला कोशन यह पर दिया है प्रति दिन समाज में समाज बत बोद हो उसे क्या कहते हैं संख्यावाची हो और समुदाय हो यहां से आपको एक पॉइंट बता चला है कि संख्यावाची की साथ समुदाय का बोद होता है जब समुदाय की बात हो रही है इसका मतलब वह आपका दुग समास होता है ठीक है संख्यावाची की साथ समुदाय का पभुद्сь gratis समाश करा थे उसे दॅध समाश कहता है जल मगन रिजल मगन में समाश बताना है जल मगन कि जल से मगन और चल से मगन है न सब्सक्राइब आपका तत्पूरृष समाश Laughs पूर्ण समाश हो आगला कुछे नहीं है पंच्वटी सब्दि में समास पंच प्रची से हैं और समधाय का बोध कर रहा है और जमाय इसा बोध कर दाता है थो उसे हम लोग क्या बुलते हैं उसे हम बोछा संक्या बाची जैँ जो आपका डी हो जाएगा दिगुसामास सुनीता के वच्चे घास-फूस की तरह बढ़ रहे हैं यहां पर घास-फूस दिया है डैस भी दगा है तो घास और फूस है नौगास और फूस यह जो आपका हो जाएगा आपका हो जाएगा दुहन रांता तरसा रहे हैं और समस्ट करेंगे समास बताना हुए रोग से पीडित रोग से पीडित और से सब्सक्राइब olah아पक कैसा होता है आपका विभक्ति और विभक्ति होती आपके तत पुरस में जोकि प्रति मान कि जब पहरा पत प्रधान हो वह आपका होता ऊंसा तो अब ब нужно दिए गया तो यहां पर दुद्धिपद प्रधान है तो आपका ततत पुरु समास हो जएगा रसोई घर में कौना समास है रसोई घर के लिए सब्द आ गया विभक्ति आ गई और जब विभक्ति होती है वाहां पर आपका तत पुरु समास होता है option आपका A हो जाएगा अगला नील गाय में कौन सी समास है नील गाय, नीली गाय नील सब्द विसेशन है न और विसेशन वो विसेश वाले काला घोडा, काला ये तन वाले जो सब्द होते हैं, विसेश विसेशन वाले वो कौन होते हैं करमधारे समास होते हैं ठीक है सी नमबर आपका हो जाएगा करमधारे समास पीत आमबर पीत है अमबर जिसका अर्थात बिश्रू और जब बिशेश अर्थ निकालते हैं तो वापर आपका होता है क्या बहुवरी समास होता है option आपका D हो जाएगा बहुवरी समास घन स्याम दिया है घन स्याम घन मतलब बादल और जो स्याम है मतलब काले बादल इस प्रकात से तो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा वो आपका कर्मधारे समास हो जाएगा घन स्याम घन मतलब क्या हो गया पर आपका के सिकते हैं कि आपके भादल हो गया और स्या मतलब सावला हो गया है ना तो यहाँ पर इसका हो जग कर्मधारे समास हाँ आयोग यहाँ पर जो सही किया है वो आपको कर्मधारे समास सही किया और सही भी होगा और इसे कभी कभी आयोग क्या कर देता है, बौवरी समाष कर देता है, क्योंकि घन से हम आपकि कृष्न भगवान को बोल देते हैं, हैंगा? लेकिन यहाँ पर आयोग जो मानलिता देता है, वो आपको इसी को देता है, ठीक है? तो इसका जवाब आपका B हो जाएगा अगरा कोशन है जब आपसन में ना हो तो आप बवरी लगा सकते हैं परमानंद में समास बताएए परमानंद परम है जो आनंद ये प्रस्ण आपका आप दुबारा से मिला है और दुबारा से मिला है अर्थात आपने पढ़ लिया है तो परम है जो अन्द है जो सब्द जो होता है वो करमधारे समास में होता है option C हो जाएगा करमधारे निमने कितमें से दुन्द समास बताईए दुन्द समास अर्थात दोनों ही पद क्या हो दोनों ही पद क्या हूँ आपकी प्रधान हो ठीक है वह पद आपका कौन हो जाएगा आपका दंद समास हो जाएगा और यहां पर पाप और पुन पाप और पुन यह आपका क्या हो जाएगा दंद समास हो जाएगा नेस कोचन दिया गया है आपसे यहां पर लंबोदर उधार इसनफाना सब्द में dot is पर जवाब क्या मंस राधी मुदा यहां पर जबाब सर्थक सब्रति आदिक सब्रता क्या कहते हैं तो यहां पर आपका 51 का जवाब दीजी वहीं 51 का सही जवाब और सही जवाब यहां पर आपका हो जाएगा option right 51 का option right बी नमबर जो पढ़ रहे हो तो वही तो होगा ना चलिए अगला question है यहां पर दिया है समास का साब्दिक अर्थ क्या होता है समास का साब्दिक अर्थ क्या होता है वही तो समास का साब्दिक अर्थ होता है आपका संचेप होता है ठीक है जो कि अभी आपने पढ़ा था यह नमर आपका हो जाएगा निमनाकित में से कौन सा पद अब्वण ही भौत समाश miejsce चलिए आपर अब्वण समाश क्विय। ष्माश कर संपे कि प्रतिसप्स्प्द आपका लगा हुआ है औहुत है तो आपको सी हो जाएगा परतिदिन अगला है जिस समाश समास में उत्तरपत प्रधान होने के साथ साथ पूरपत तता उत्तरपत में विशेस विशेशन का संबन्द भी होता है है ना विशेस विशेशन जो होता है वह आपको किसमे होता है भई विशेस विशेशन आपको किसमे हो गया आपका तो आपके कर्मधारे समास में होता है है चलिए तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका 55 का तो 55 को उप्शन आपका C हो जाएगा यहाँ पर कर्मधारे यहाँ पर दिया है निलोद पलम नीला नीला सब्द आपको यहाँ पर आ गया ना तो यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा C नंबर ठीक बहुबरी समास होता है ठीक है चलिए अगला कोशन आप से यहां पर दिया गया है आपका कौन सा कि जितेंद्री में कौन सा समास है जितेंद्री है जितेंद्री है बोलायाता ना इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्री है तो तो आपका जवाब हो जगा आपका बहुत बरी समास ठीक है नेस्ट क्वेश्चन का आते हैं कि देवासुर में समास बताईए देवासुर में समास चली जवाब दीज़े चली देवासुर अर्थात देव और असुर देव और असूर इसे तोड़ेंगे तो क्या बोलेंगे देव और असूर तो ये आपका क्या हो गया अठावन में अठावन को आपका हो जगा टी नमबर दोंद समास हो जगा देव असूर हो जगा दोंद समास देव और असूर ये दोन हो गया ना इस प्रकास से अगला है दिसांतर में कौन सा समास है दिसांतर फिप्टिन है दिसांतर में कौन सा समास है तो दिसांतर का जवाब यहाँ पर आपका हो जगा करमधारे समास है इसमें भी आपका बहुत अपवाद रहती जामों में ठीक है चलिए अगरा कोशने आपका दिया गया है दीना ना दीनों के नाथ है ना दीना नाथ तो यहाँ पर आपका कर्मधारे समास हो जाएगा आपका ए नंबर हो जाएगा ठीक है कि जिसे किसी वस्त की इस प्राहा ना हो के लिए उप्युक सब्द होगा जिसे किसी वस्ति की इस्प्राहा ना हो उप्युक्त सब्द होगा सही जवाब की आप जाएगा आपका चलिए साथियों फटा फट अनसर दीजेगा और फटा फट यहाँ पर हम लोग टेस्टों को कंप्लिक करते हैं जवाब हो जाएगा आपका बी नंबर नी इस्प्राह ठीक है क्या होगा नी इस्प्राह जो की आपका बी हो जाएगा याद रखेए नी इस्प्राह होगा ठीक है यहाँ पर देखो बड़ा की मत्रा यहाँ पर छोटा की मत्रा है तो आपका जवाब कौन होगा ये बार आपका होगा ठीक है निस्प्रह हो जाता है नेस्ट कोशन आपका है कि जिसकी पूरु से कोई आसा ना हो वाक्यांस के लिए उप्यूक सब्द होगा जिसकी पूरु से कोई आसा नहीं होती है उसे बोलते है अप प्रत्यासित ठीके अप प्रत्यासित और जवाब कौन साब का तो यहाँ पर आपका डी हो जगा अप प्रत्यासित नेस्ट कोशन दिया गया है यहाँ पर कि कनिस्ठिका और मध्यमा के बीच की अंगली को कहते हैं कनिस्ठिका और मध्धिमा इन दोनों के बीच की जो उंगली होती उसे क्या कहते हैं चले यहाँ पर जवाब बिल्कुछ सही आ रहे हैं बिल्कुछ सही जवाब है very good option right आपके यहाँ इसे बोलते हैं अनामिका और अनामिका कौन सा सही लिखा हुआ है डी नमबर लिखा है अन क्या कहते हैं चले सातियों बिल्कुछ सही जवाब आ रहा है और उसे बोलते हैं दा मोदर ठीके दा मोदर जो की option right आपके यहाँ पर आपका हो जाएगा डी नमबर आपने जहासी वाली रानी का नाम सुना था तो उन्होंने अपने पुत्र को कह सकते हैं जो दत्तक पुत् चले नेस कोचन दिया है कि पीछे पीछे चलने वाला के लिए यहाँ पर आपको जवाब देना है और यहाँ पर आपका जवाब बिल्कुछ सही आ रहा है और सभी का जवाब बिल्कुछ सही आ रहा है option आपका हो जाएगा अनुगामी क्या बोलते हैं उसे अनुगामी बोल बिल्कुल सही जवाब है, very good, option right आपका यहाँ पर होज़ेगा, मर माहत, क्या होता है, मर माहत होता है, option आपका यहाँ पर जवाब भी सही होज़ेगा, जिसके हर्दय में आगात हुआ हो, उसे बोलते हैं, मर माहत, ठीके, चलिए, next question आपसे अगला पूछा गया है, कहरा आप से जो अपने पद से हटाया गया हो, कि लिएक सब्द बताईए, जो अपने पद से हटाया गया हो, कि लिएक सब्द क्या होगा, सही जवाब यहाँ पर आ चुके हैं, और आपी रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, option आपका D हो जाएगा, पदच्यूत, option आपका य एक सब्द बताना है और अच्छा प्रस्ण आपका है यहाँ पर जवाब हो जाएगा उपसर राइट इसे बोलते हैं अमूले क्या मोलते हैं अमूले बोलते हैं याद रखें बहुमूले मत बोलिएगा जिसकी कोई कीमत ना हो उससे बोलते हैं अमूले ठीके कोई कीमत ना हो और जो बहुत महंगा हो ता उसे बहुत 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 है लेकिन इसकी कोई कीमत ही नहीं है तो आपका अमुल्य हो जाएगा और सन आपका बहुत हो जाएगा आगला कोशन यहाँ पर दिया गया है थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला जैसे गल्स होती है बहुत मतलब सभी नहीं लगवाग 80% वो एक लिमिट होती है एक रोटी दो रोटी एक रोटी दो रोटी है ना तो यहाँ पर जो थोड़ा नपा तुला भूजन करते हैं गिनकर विल्कुल करते हैं है ना तो उसे क्या बोलते हैं बोलते हैं मीता हारी क्या बोलते हैं मीता हार और जो की option आपका कौन सा यहाँ पर आपका जवाब आपका कौन सा होजएगा C number आपका होजएगा मिता हरी ठीके अगला question यहाँ पर दिया गया है कि गुरू के समीप रहकर अध्यान करने वाले के लिए क्या बोलते हैं तो यहाँ पर 10 का जवाब हो जाएगा, option right, अंते वासी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अंते वासी बोलते हैं, अस्रम वासी नहीं, अंते वासी, option आपका D सही हो जाएगा, नेस कोर्शन आपका दिया गया है इपत युक्त इस्तरी को एक सब्द कहते हैं जो पत युक्त पतनी होती है इस्तरी होती है जो पत युक्त इस्तरी होती है उससे क्या बोलते हैं तो जवाब में आपका सही हो जाएगा याद रखिएगा पत युक्तिस्त्री को सधवा बोलते हैं ठीके option आपका C हो जएगा सधवा, C नमबर आपका सई हो जएगा next question आप से पूछा गया है यहाँ पर कि जगड़ा लगाने वाला मनुसे चलिए यह साथियो जवाब दीजिए जगड़ा लगाने वाला मनुसे के लिए सब्द बताईए और यहाँ पर बिल्कुश सही जवाब आ रहे हैं और जवाब यहाँ पर बिल्कुश सही है 12 option राइट आपका यहाँ पर D हो जएगा नारद ठीके नारद मुनी है यह जगड़ा लगाते थे इधर की बात उधर उधर की बात इधर है ना जगड़ा लगाने वाले next question दिया गया है कि तिलक लगाने के लिए किस अन्न का प्रियोग होता है देखते हैं कि जो तिलक लगाते हैं तो ऐसे आप लोग बोलते हैं चावल है ना लेकिन जो तिलक लगाने के लिए अन्य का प्रियोक करते हैं इसे हम लोग बोलते हैं अच्छत बोलते हैं क्या बोलते हैं अच्छत बोलते हैं वेरी गुड अच्छे यहाँ पर त्यारी है और जवाब यहाँ पर भी अच्छत हो जाएगा ठीके चलिए ऐसे इतना दन त्यारी होना चाहिए हर एक सब्जेक्ट में ठीक है खिताबों से पढ़ते रही है हम आपसे बार-बार बूल रहे हैं चलिए जिसका जन्म छोटी जात्य अर्थात निचले वर्ण में हुआ हो उसे लिए यहाँ पर बताना है क्या सब्द होगा क्या बोलते हैं महल के भीत्री भाग को विल्कुत सही जवाब है अन्तापूर बोलते हैं । छलिए अगला है बहुत अधिक बोलने वाणा व्यक्ति जो लोग अभी नए हैं वो लोग चैनल को सब्क्राइब कर लिजिए साथ भी वीडियो लाइक कर दीजिए हमें भी अच्छा लगे और आपको अच्छा लगे और उमिद करते हैं कि आपको अच्छा लग ही रहा होगा और अच्छा लग रहा है तब यह वीडियो आप देख भी रहोंगे ठीके, चलिए तो बहुत अधिक बोले वाले को हम क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं, वाचाल बोलते हैं, ठीके, विल्कुल सही है वाचाल, ओप्शन आप कहाँ पर D सही हो जाएगा जिसके सिर पर चंद्र हो के लिए उप्युक सब्द बताएए 17 का जवाब देना है जिसके हरदय में मम्ता नहीं है, क्या होगा जवाब यहाँ पर तो बिलकुछ सही जवाब है option right यहाँ पर आपका हो जाएगा निर्मम बोलते हैं क्या बोलते हैं साथियों निर्मम बोलते हैं आपका C हो जाएगा निर्दे मत बोलिएगा ठीके निर्दे मत बोलिएगा क्या बोलेंगे निर्मम बोलेंगे option आपका यहाँ पर सही हो जाएगा C जिसके हर्दय में ममता नहीं है उसे निर्मम बोलते हैं ठीके यही छोटी छोटी तुरुटी को यहाँ पर समझना है ठीके चले अगला है कि जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए उप्यूक सब्द बताईए जिसका इलाज ना हो सके चले साथ यह उनिस का जवाब विल्कुल दीजिए फटा फट दीजिए यहाँ पर सोचने का समझने मतने जिए तो जवाब यहाँ पर जिसका इलाज ना हो सके उसे हम बोलते हैं असाध दे क्या बोलते हैं असाध दे बोलते हैं, option आपका, एसे हो जाएगा, असाध दे, चलिए, next question आपसे पूचा गया है, जिसे जीता ना जा सके, उसके लिए सब्द बताना है, जिसे जीता ना जा सके, चलिए, सभी लोग जवाब दीजिए, यहाँ पर, बाते कम कीजिए, यहाँ पर, पढ़ाए पर focus करिए, जवाब यहाँ पर आपका 20 का हो जाएगा, option राइट आपका, जिसे जीता ना जा सके, उसे बोलते हैं, अजे, क्या बोलते हैं, अजे बोलते हैं, option आप यहाँ पर, एस हो जाएगा, चलिए साथ ही, उनने इस question आपका दिया गया है, कि जानने की इच्छा रख रखने वाला या रखनी वाला, तो यहाँ पर आपका सही जवाब 21 का क्या हो जाएगा, 21 बिल्कुल सही जवाब है, जिग्यासू बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जिग्यासू, जिग्यासा नहीं, जिग्यासू बोलते हैं, ठीके, option आपका B हो जाएगा, एक्जाम में क्या हो प्रणाव है कि यही तुरूटियां आपकी एकजाम में दिक्कत करती हैं है ना तो इसलिए रिवीजन करा जाता है ताकि आप उन तुरूटियों को आप समझ रखें कि क्या क्या छोटी छोटी तुरूटियां होती है ठीक है चलिए नेस कोशन आप सेगला पुछा गया है कि जिस इस्तरी का पती जीवित है उसके लिए उप्युक्त सब्द बताईए जिस इस्तरी का पती जीवित है उसके लिए आपको सब्द बताना है और जवाब क्या हो जागा आपका तो याद रिखेगा जिस इस्तरी का पती जीवित है उसको हम लोग क्या बोलते हैं सदवा ब आपका जवाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा आपका C number अच्छा है बोलते हैं जो छीड़ ना हो सक्किए उसके लिए क्या बोलते हैं? अच्छा है बोलते हैं C number next question दिया गया है कि जो सब कुछ जानता है उसके लिए सब बताईए और जो सब कुछ जानता है उसके लिए क्या बोलते हैं? सरवग के बोलते हैं ग्यानी नहीं बोलना क्या बोलेंगे उसे? उसे सरवग के बोलते हैं ठीके? चलिए next question है जो हमेशा रहने वाला उसके लिए क्या बोलते हैं? जो हमेशा रहने वाला उसके लिए क्या बोलेंगे सही जवाब यहाँ पर 25 को उप्शन राइट आपका हो जाएगा उसे जो हमेशा रहने वाला होता है उसे हम लोग सासवत बोलते हैं क्या बोलते हैं सासवत बोलते हैं चलिए निश कोशन आपका दिया गया है कि आपसे जिस पुरुस की पतनी साथ नहीं है उसके लिए बताना है जिस पुरुस की इस्तरी साथ नहीं है उसको क्या बोलेंगे चलिए आपर 26 का जवाब बिल्कुश सही आ चुका है जिस पुरुस की पतनी साथ नहीं होती उसे बोलते हैं वी पतनीक, क्या बोलते हैं, वी पतनीक वी ओगी मत बोल देना, ठीके, आपका जवाब हो जएगा, आपका D-Number, वी पतनीक बोलते हैं, option आपको यहाँ पर जवाब हो जएगा D-Number, चलिए next question आपको दिया गया है, कि जो इस्तरी सूर भी ना देख सके, उसके लिए आपको यहाँ पर एक साथ बताना है जो इस्तरी सूर भी ना देख सके सही जवाब यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जएगा आपका देख लिए जी चारों option में गलती ना हो, आज सूर इसपया, कौनसा डी नमबर आपका सही हो जएगा आज सूर इसपया बोलते हैं डी नमबर आपका हो जएगा next question आपसे पूछा गया है कि जो युद्ध में इस्तिर रहता है उसके लिए साथ बताना है जो युद्ध में इस्तिर रहता है उसके लिए एक सब्द बताईए जिस पेड़ के पत्ते जड़ गए हैं उसके लिए एक सब्द बताना है और क्या बोले हैं उसे पत्त्रेन बोलेंगे क्या अपत बोलते हैं याद रखेगा ठीक है अपत बोलते हैं डी नमबर आपका हो जाएगा चलिए निसकोशन दिया है कि तैरने की इच्छा को क्या बोलते हैं तैरने की इच्छा को यहाँ पर मानते हैं कि 75% बच्चों को यह topic बिल्कुल लिजी लग रहा है लेकिन 25% ऐसी बच्चे हैं जिनको यहाँ पर छोटी छोटी बारीखों को ग्यान नहीं है गलती कर रहे हैं अभी भी तो तैरने की इच्छा को क्या बोलते हैं तीस का जवाब हो जाएगा आपका बी नमबर इसे बोलते हैं ती तीर सा क्या बोलते हैं ती तीर सा बोलते हैं अपसन आपका बी सही हो जाएगा अगला कोशन दिया गया है जिसे बुलाया न गया हो वाक्यांस के लिए उप्युक्स होने वाला सब बताईए जिसे बुलाया न गया हो और जिसे बुलाया न गया हो उसे क्या बुलते है जवाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा आपका जिसे बुलाया न गया हो क्या बोलेंगे भई यहाँ पर जवाब आपका हो जाएगा C नमबर अनावूत होगा याद रखे आतित नहीं होगा ठीके आतित क्या होता है भई कि बिना पहले किसी सूचना के जो आ जाता है उसे बोलते हैं ठीके तो आपका जवाब यहाँ पर जो पूछा गया था उसका आपका C हो जाएगा समझ में आ गया ना चलिए अगला है मोच की इच्छा रखने वाला मोच की इच्छा रखने वाला मोच की इच्छा रखने वाले के लिए क्या बोलते हैं तो यहाँ पर आपका जवाब से हो जाएगा मुमुच क्या बोलते हैं? मुमुच बोलते hombres option right up का च्टी सही हो जाएगा अगला question दिया है कि रंग मंच के परदे के पीछे का इस्थान रंग मंच के परदे के पीछे का इस्थान और यहां पर आपका सई जवाब क्या हो जाएगा? तो 33 को Option rate आपका जवाब हो जचेग game आपका नेपत भूलते हैं क्या बूलते हैं नेपत भूलते हैं Option rate आपका यहाँ पर B सही हो जचेगा Next Question दिया गया है How one में जलने वाली लकड़ी के लिए यहाँ पर सुद्ध सब्ध बताविए How one में जलने वाली लकड़ी हवन में जलाने वाली लकड़ी और यहां पर 34 को अप्सनल राइट आपका सही जवाब हो जागा क्या D नमर आपको हो जागा समिधा क्या होता है समिधा होता है ठीके नेस कोर्शन को आते हैं कोर्शन आपसे एकला पूछा गया है कि पेट की अग्णी को क्या बोलते है पेट में जो अग्णी लगी होती है बोलते हैं पेट में बहुत जलन हो रही है तो उस जलन को क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं जटराग्णी ठीके जटराग्णी बोलते हैं और जो आपके समुध्र में आग लगती है उसे बढ़वागनी बोलते हैं और जंगलों में आग लगने वाले को दावागनी बोलते हैं ठीक है नेस्ट कोईशन दिया गया है जिसके पास कुछ ना हो जिसके पास कुछ ना हो जिसके पास कुछ ना होता है उसे अकिंचन बोलते हैं साथियों अप्शन पी हो जएगा अकिंचन नेस्ट कोशन दिया गया है कि दिसाइं ही जिनका वस्त्र है और जवाब बिल्कुछ सही होना चाहिए इसका कि दिसाइं ही जिनका वस्त्र है उसे बोलते हैं दिगंबर क्या बोलते हैं सी नमबर आपको हो जाएगा दीगंबर बोलते हैं नेश कोशन दिया गया है कि जिसका जन्म कन्या के गर्व से हुआ हो जिसका जन्म कन्या के गर्व से हुआ हो क्या बोलते हैं जवाब यहापर आपका सही क्या हो जाएगा जवाब हो जएगा आपका यहाँ पर कानीन बोलते हैं याद रखेगा कानीन बोलते हैं उसे क्या बोलते हैं कानीन ठीक है option b सही हो जएगा आगला question दिया गया है खादि समागरी जो यातरा के समय रास्ते में उभो के लिए दी जाती है यहाँ पर आपका जवाब सही हो जाएगा option right 49 का C number यसी बोलते हैं पाथ ही क्या बोलते हैं पाथ ही बोलते हैं option आपका C सही हो जाएगा अगला question है कि आधी रात का समय आधी रात का समय और आधी रात का समय बोलता है निसीत क्या होता है निशीत होता है option right आपके यहाँ पर D सही हो जएगा next question दिया गया है कि निमलिखित वो आपके खंडों में से एक के लिए प्रियुक्त होने वाला सब्द यहाँ पर बताना है यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका जवाब दिया है क्या स्वयम सेवक स्वयम सेवक के लिए आपर सब्द पूछा है और स्वयम सेवक के लिए जो सब्द बनेगा आपका क्या बनेगा जवाब यहाँ पर आपका हो जएगा अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला option C हो जएगा अपनी इच्छा से दूसरों की सिवा करने वाला नेस कोश्चन दिया है कि गुरु के समीप रहकर सिच्छा ग्रहन करने वाला गुरु के समीप रहकर सिच्छा ग्रहन करने वाला जवाब क्या हो जेगा आपका यहां पर तीसे अंतेवासी बोलते हैं क्या बोलते हैं अंतेवासी बोलते हैं तो यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा आपका C नमबर अंतिवासी अगला कोशन दिया गया है कि हाथी के पीट पर रखे जाने वाला आशन हाथी के पीट पर जो आशन रखा होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं जवाब यहाँ पर 43 का आपका सही हो जाएगा option right यहा पर्मार दोरा सिद्ध ना किया जा सके 44 का option right आपका सही क्या हो जाएगा तो जवाब यहाँ पर विल्कुछ सही है 44 का option right यहाँ पर आपका हो जाएगा आपर में क्या हो जाएगा आपर में हो जाएगा next question दिया गया है कि उपनिवेस से सम्मंद हो जिसका उपनिवेस से सम् आपका 20 हो जाएगा नेक्स कोशन दिया गया है किनमे से एक के लिए प्रियोज्ज सब्द बताईए आशूर इसपस्या अभी यह प्रस्णाप कहा था आशूर इसपस्या मतलब क्या होता है आशूर इस आशूर मपस्या है तो जवाब यहाँ पर 46 क्या हो जाएगा उप्सन राइट तो रन्युआस में कड़े पर्दे में रहने वाली इस्तरी यह भी आर्थ इसका होता है देखो उसमें थोड़ा सा आशूर इसपस्या था यहाँ पर आशूर मतलब माभी लगा हुआ अपका ठेके और नेस कोशन काते हैं कोशन आपसे अगरा पुछा गया है उत्तरा अधिकार में प्राप्त संपत्ती उत्तरा अधिकार में प्राप्त संपत्ती के लिए सद्वता न है और उत्तरा अधिकार में जो प्राप्त संपत्ती उससे बोलते है क्या बोलते है तो आई यहां पर वसीह धरोवर मतलगा येगा रिक्थ होता है, क्या होता है रिक्थ, option आपका यहाँ पर A सही हो जएगा, रिक्थ होता है ठीके, अगला कोशन यहाँ पर दिया गया है गिरा हुआ के लिए एक सब्द बताईए गिरा हुआ के लिए यहाँ पर सब्द बताना है और गिरा हुआ के लिए जो स्वब्दा आपका सही बनेगा वो आपका होता है पतित क्या होता है पतित होता है साथ ही ओप्सन आपका इसा ही हो जाएगा नेस्ट कोशन दिया गया है कि अपना उद्देश पूर्ण होने पर संतुष्ट ऐसे ब्यक्ति के लिए सब्द बताईए अपना उद्देश पूर्ण होने पर संतुष्ट जवाब से क्या होज़ेगा आपका तो आपका जवाब यहाँ पर होज़ेगा उसे बुलते हैं क्रतार्थ क्या बुलते हैं क्रतार्थ बुलते हैं option आपका D होज़ेगा next question है नियम बिरुद्ध आसमाजिक कारे करने वालों की सूची के लिए एक सब्द बताईए जो नियम बिरुद्ध के होते हैं और उनकी जो सूची होती है आसमाजिक कार होते हैं उनको काली सूची बोलते हैं ठीक है काली सूची अलग question है जो नभ में चलता है जो नभ में चलता है उसे क्या बुलते है तो यहाँपर सूची जो नभ में चलता है उसके लिए सब्द होता है खेचर होता है न की खचर ठीक है यहाँपर option जो आपका दिया है वह आपका यहाँपर गलत दिया है जवाब के क्या हो ज़एगा A नमब्र आपका हो ज़एगा खेचर या इसे बोलते हैं, नवचर बोलते हैं ठीक है खेचर या नवचर बोलते हैं option आपका A सही हो जाएगा साथी हो ठीक है, याद रखेगा इसलिए हम पढ़ा देते हैं, PDF बाद में देते हैं चलिए अगला है, कि व्याकरण के ग्याता के लिए सब्सक्राइए ब्याकरण के ग्याता के लिए सब्सक्राइए बावन का जवाब सही क्या होजेगा आपका और जो ब्याकरण का ग्याता होता है उसे वयाकरण बोलते हैं वयाकरण और सन आपका सिस होजेगा वयाकरण नेस कोचन है बढ़ा चड़ा कर कहना बढ़ा चड़ा कर कहना के लिए सब्द होता है अतिस योग थी कलेजे पर साप लोटना चलिए साथियों जवाब दीजिए बिल्कुल फटा फटा मरूर रहते हैं जल्दी से टेस्ट को सौल करें कलेजे पर साप लेटना मोहारे कार्थ होता है option right आपका यहाँ पर जवाब बिल्कुल सही आ चुका है आपका B नमबर इर्सा से जल उठना ठीके इर्सा से जल उठना option आपका B सही हो जाएगा next question दिया गया है कि सिर से पानी गुजर जाना मोहारे का उप्युक्त आर्थ क्या है सिर से पानी गुजर जाना चलिए साथियों option आपका यहाँ पर सही क्या हो जाएगा तो सहन सीलता की सीमा टूर जाना very good option B हो जाएगा सहन सीलता की सीमा टूर जाना option आपका B सही हो जाएगा अगला है आँखों में गड़ना मोहारे का अर्थ तिरी का जवाब तो आँखों में गड़ना अठाष्राथ मन में खटकना ठीक है मन में खटकना ऑफ्षन आपका भी सही हो जाएगा ठीक है और यहाँ अपननेश कोशन दिया गया है हाँ कभी-कभी आशण में क्या होता है व़श्तकों पाने की उतकर लालसा होता है लेकिन जबाबसन ये हो मन में आँखों में गड़ना मन में खटकना कोई बात बहुते ना कि बात जो लग चुकी है खटक रही है है न तो ये चीज़ हो जाता है और अगरा कोशन आपर दिया गया है आये थे हरी भजन को ओटन लगे का पास फोर का जबाब दीजे आये थे हरी भजन को ओटन लगे का पास लुकोप्ती का सही अर्थ क्या होगा फोर नमबर और फोर का आपसन राइट आपका जबाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा बी नमबर बिलकुर सही है वेरी गुड वांचित कारे को छोड़ कर अनकारे में लग जाना आपसन बी हो जाएगा नेक्स्कोर्शन ए अवांचित सम्वाध अर्थ के लिए उप्युक्त महौरा होगा कौन होजएगा इसी भॉप्षन राइट आपका जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा सिर खाना ओपसन आपका इसी बाते कर रहें समझी नहीं हा रहें सिर खाली है उतनी देर इसी बच्चे ने कहा था कि कोई भी प्रस्ण सरल और कठिन नहीं होता है क्योंकि एक्जाम में वैलू पूरे के पूरे एक होती है तो यह हम समझें कि यह प्रस्ण सरल है एक्जाम में वैलू आपकी बराबर होगी तो कागजी घोड़े दोड़ाना मोहरे का अर्थ होता है आपका सी नमबर बेर्थ की लिखा पढ़ी करना ठीके बेर्थ की लिखा पढ़ी करना नेस कोचन है कि गोद में लड़का सहर भर में धिन्डोरा मोहरे का सही अर्थ बताईए चलिए सातियों गोद में लड़का सहर बहर में डिनोरा महरेकार्थ very good option आपने आपने C हो जाएगा पास में वस्तु रहते हुए भी चारो और खोजना option C हो जाएगा चलिए तन पर नहीं लगता पान खाए अलबता सही अर्थ बताईए तन पर नहीं लगता पान खाए अलबता 9 का जवाब यहां पर आपका हो जाएगा आपका अभी नमबर जूठा दिखावा करना दोस्तों जवाब आपका भी हो जाएगा जूठा दिखावा करना तर्म पर नहीं लगता मतलब देखो कि बहुत आप लोगों को इससे होता है बड़ी बड़ी बाते मारते हैं बल्कि ऐसा होता कुछ नहीं है छलिए घी के दिपक जलाना मोहॉरे का सह Χाय अर्थ बताईए घी के दिये जलाना मोहॉरा अर्थ होता है दसको उप्सन राइट और बिल्कुत सही जवाब ए खुशी मनाना है, खुशिया मनाना, option आपका 20 हो जाएगा, next question है, आख का अंधा, गाठ का पूरा, लुकुक्ति का सही अर्थ बताइए, आख का अंधा, गाठ का पूरा, दिया पर अंधा नहीं होगा भई, मूर्क धनी, ठीके, मूर्क है, है और धनी है, आप लोग देखते ह कि कोई-कोई होता है, गाउं में बहुत धनी होता है, लेकिन दिमाग नहीं होता है, कुसको पैसे का अर्जिस कैसक किया जाए, ठीके, चलिए, नेस question दिया है, कि आग में घी डालना, मुहरे का सही अर्थ बताइए, आग में घी डालना, होता है कभी-कभी, ऐसा हो देखने मुहरे कार्थ हो जाएगा, चलिए साथी हो बिलकुस सही जवाब आ रहा है, बदनाम करना, option C हो जाएगा, बदनाम करना, नेस question दिया है, कि आउसरवादी ब्यक्ति हमेशा अपना उल्लू सीधा करने का प्रयास करता है, तो यहाँ पर सही पूछा गया है, अपना उल्लू सीधा करना, मुहरे कार्थ पूछा अपना उल्लू सीधा करना, अर्थात, अर्थात यहाँ पर हो जाएगा, स्वार्थ पूर्ति, स्वार्थ पूर्ति जब काम निकल जाता है, तो अपना उल्लू सीधा कर लेता है, ठीके, option B हो जाएगा, अगला कप्टी मित्र, कप्टी म पर बताना है कपटी मित्र पंदरह कोप्शन तर सतीन का साफ ठीक है आस तीन का साफ देखो दोस्त जो होता है बिल्norm कल बात अपने दोस्त को बता दी जाए ठीक है ना लेकिन अगर वहीं ऐसा दोस्त अगर हो जो आपकी पोल को खोल दे दूसरे या कपट करें आपके साथ उसे बोलते हैं अस्तीन का सांथ अगला है बात तैत ही लेकिन एन मौके पर उसने या उसके इंकार करने से सारा काम रुख गया मतलब की बात यहां यह हो गई कि सारा काम रुख गया मतलब बात यह हो गई कि गुड़ गोबर हो गया क्या हो गया गुड़ गोबर हो गया ठीक है बोलते हैं इतना काम किया यार सब गुड़ गोबर कर दिया चलिए अगर कोशन है मुलसी प्रेम चंद उपन्याज कहते हैं उनका लेखन अतिवत्तम है करने अतिवत्तम है इसके लिए मह कोशान टोड़ना या तूटी बोलना को लेखन अतिवत्तम है तो यहाँ पर जवाब हो दोस्तों option B, यहाँ पर क्या हो जाएगा, कलम तोड़ना, यहाँ पर option आपका गलत दिया गया है, तूती बोलना नहीं होगा, लेखन अति उत्तम है, ठीक है, मतलब बोलते हैं आपकी रैटिंग बहुत अच्छा चल लई है, ऐसे बोलते हैं न, बोलते हैं कलम तोड़ना, तो यह आपका B हो जागा, यहाँ पर आपका D नहीं आपका B होगा, ठीक है दोस्तों, चलिए, बच्चों को जरासी सरारत पर विवेक ने, रेकिस्थान के लिए उप्यक्त महौरे का चैन कीजिए, विवेक ने क्या किया, बच्चों को जरासी सरारत पर विवेक ने क्या किया, विवेक सर नहीं है एक जामपुर वाले ठेके चलिए यहां पर बच्चों की जरा भी सरारत पर विवेक सर ने क्या किया वही घर सिर पर उठा लिया घर सिर पर उठा लिया यहां पर आपका यह हो जाएगा भई ठीके यहां पर यह बरा जाएगा बच्चों की जरस सरारत पर विवेक्षन ने घर सिर उठा लिया अगला है यहां पर अंदो में काना राजा अर्थ बताईए अंदो में काना राजा 19 का जवाब तो अग्यानियों में अल्पग्यान वाले का सम्मान होना ठीके मतलब अग्यानी है अल्पग्यान है और उसका सम्म्मान हो रहा है ठीके नेस कोशन दिया है अपने पैर पर कुलहाडी मारना का अर्थ अपने पैर पर कुलाहाडी मारने का अर्थ क्या होता है वही स्वेम अपने को हारी पहुंचाना अप्सन आपके यहाँ पर डी सही हो जाएगा अंधेर नगरी का अर्थ बताइए अंधेर नगरी अंधेर नगरी का जवाब यहाँ पर सही क्या हो जाएगा आपका तो यहाँ पर साथ ही जवाब बिलकुश साथ में आना चाहिए और जितने लोग नए हैं हमने बता दिया है वीडियो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए चलिए अंधेर नगरी तो 21 का जवाब यहाँ पर सही आ चुका है सभी का जवाब है यहाँ पर कि अन्याई की जगा ठीक है क्या होगा दूस्तों अन्याई की जगा अंधेर नगरी अन्याई की जगा आग में घी डालना का अर्थ क्या होता है किसी के क्रोध को भड़काना है ना तो अपसन आपका सी सही हो जाएगा जो कि अभी आपने पढ़ा था आड़े समय पर काम आना का अर्थ आड़े समय पर काम आना का अर्थ बताया है आड़े समय पर काम आना मतलब होता है जब कभी-कभी देखते हैं न आपकी जेब में रूपय पड़े हुए हैं कहां पर मॉबाइल में और इसके बाद आप कहीं जा रहे हैं आपने देखा कि हमारे थैली में तु कौई पैसा नहीं है तब आपने देखा किया रहे है हमने मोबाइल में रख लिया था चलो कम से कम यही काम आ गए तो अपने कर्टब बिसे हट जाना option आपका D हो जएगा अपने कर्टब बिसे हट जाना काठ का उल्लू का अर्थ बताई काठ का उल्लू काठ का उल्लू जो होता है वो मुर्ख होता है क्या होता है? मुर्ख होता है काठ का उल्लू ठीके? अगला कोशन है कि द्रोपिदी का चीर का अर्थ क्या है द्रोपिदी का चीर आपने महावारत देखा होगा द्रोपिदी का चीर हरन देखा होगा उस समय देख रहे थे कि सारी खतम ही नहीं हो रही थी अथात कभी न समाथ होने वाला अगर भागीरत प्रत्न का अर्थ भागीरत अर्थ बताईए भाई तो भागीरत को अगर आप जानते हैं तो इसका जवाब आप जरूर दे पाएंगे कि भागीरत ने बहुत कठिन परिस्रम किया था अपने कई पूरूजों की यहाँ पर कह सकते हैं उनको मुक्ति दिलाने के लिए कहते हैं कि हजार लोग थे और वोग स्राफ से नश्ट हो गए थे तो उनको स्राफ से मुक्ति दिलाने के लिए गंगा को प्रतवी में लाने के लिए भागीरत ने बहुत अथक प्रयास किया वही चीज़ है कि भागीरत प्रत्न 27 का जवाब यहाँ पर आपका हो जगा बिनमबर असाधारन प्रत्न मतलब कि जिसे हम लोग करे सकते हैं बहुत ज़्यादा उन्होंने संगर से किया हो तो यहाँ पर आपको भी संगर से इसी प्रकार से करना है अगर आपको जवाब लेनी है तो आपको भागीरत प्रत्न करना होगा यह मर सोचों कि चलो हमने यूटूब से पढ़के हमने आपर एक्जाम फैट कर दिया ऐसा उदारान आपको देखने को नहीं मिलेगा जो एक्जाम पा जाने के बाद उदारान देते हैं कि हमने यूटूब से पढ़ लिया था और हम खुद से पढ़ लिये हैं और इसके बाद जवाब पा लिये हैं वो बिलकुल फैक होते हैं याद रखना बुकों से पढ़ना कोचिंग से पढ़ना गुरू से पढ़ना यूटूब से पढ़ना सम मिला के पढ़ाई होती है तभी वो अथक प्रयास करने के बाद एक जवाब पाता है और जिस दिन इमानदारी से जवाब पाता है उसके आखों से आशू आ जाते हैं याद रखेगा ठीक है चलिए एक बार वीडियो को लाइक करिए हम यह आके बढ़ते हैं चलिए भीश्म प्रतिग्या का अर्थ बताएए भीश्म प्रतिग्या का अर्थ भीश्म प्रतिग्या का अर्थ होता है द्रण प्रतिग्या लेना भीस में प्रतिग्या हो गया द्रण प्रतिग्या अर्थाथ आप भी प्रतिग्या कर लीजे कि नहीं हमको अपने मर्व से तब तक नहीं हटना है तब तक नहीं हटना है जब तक हमारा लच्छ और हमारा गोल हमारे पास नहीं हो हमारी जौब हमारे मुठी में ना हो, तब तक आप प्रयास करिए, ठीके, कभी हार मत मानिये, द्रण प्रतिक्या हो जाएगा, चले निस कोशन दिया है, खून पानी होने का अर्थ, खून पानी होने का अर्थ, और 29 का जवाब क्या हो जाएगा, खून पानी का अर्थ हो अंतरियों में बल पढ़ना अर्थात बहुत हसना क्या होता है कि जब आप लोग बहुत अर्षते बोलते हैं आते ना निकलाएं बाहर बोलते हैं ना इसा ही तो यह होता है आप अपका ब्भी हो जाएगा ठीक है चलिए अंगूठा दिखाने का अर्थ बताएए अंगूठा अंगूठा दिखाया ना इंकार करना ठीक है ओप्सन आपका ए हो जाएगा इंकार करना नेफ्स कोशन दिया गया है उल्लू सीधा करना अर्थ बताएए उल्लू सीधा करना तो उल्लू सीधा करना मतलब होता है अपना काम निकालना ओप्सन डी हो जाएगा अपना काम निक अगला कोशन है कि ठीकरा उटना का अर्थ ये आपके लिए टाफू सकता है ठीकरा सब्द क्या किसी के सर जूठा दोस लगाना ठीकरा उटना उलट फेर होने का अर्थ बताईए उलट फेर होना मतलब होता है बिलकुल है परिवर्तन होना अगला है पेट में डाढ़ी होने का अर्थ बताईए पेट में डाढ़ी होना चले साथ ही ओ पेट में डाढ़ी होना पेट में डाढ़ी तो नहीं होती है है ना ले देखने में सीधा परंतु चालांक होना ठीक है ओप्सन आपका D हो जाएगा देखो पेट में डारी होना मतलब बोल देते हैं जो बुजुर्ग होते हैं तो वो लोग क्या होते हैं कि आपको लगेगा नहीं कि ये तो पागल है है ना लेकिन कहते हैं ना कि इस्पिरियंस या पर बोलते हैं पेट में डारी होना अर्थ हात जो बुजुर्ग होते हैं तो देखने में सीधा किंतु चला को ना चले अगला कॱ्षा ने अब भी हो जाएगा सुनी बात पर विश्वास करना किसी बात को सुन लिया बोला कि हमारे घर के बगल में किने को दिक्कत हो गई पूरे गाउं में हला मच गया लेकिन वो नहीं थे कोई दूसरे थे पड़ोसी है ना सुनी सुनी बाते हैं हावा में फाइल जाती है ऐसी लड़का यार वो जौब करता है थोड़ा सा सावला है लड़की गोरी है तो कहते चलो 19-20 काम है 19-20 है चलो लेदे में काम चल जाएगा तो 19-20 मतलब बहुत ज्यादा अंतर नहीं है जोड़ी भगवान ऐसे ही बना के भेटता है है ना चलि अगरा कोशन है पानी ना मांगन का अर्थ बताईए पानी ना मांगने का अर्थ बताईए पानी ना मांगना चारी संबर पानी ना मांगना अर्थात ततकाल मर जाना ओप्सन भी हो जागा ततकाल मर जाना ठीक है चले अगरा कोशन आपका दिया है कलेजा होना का अर्थ कलेजा होना कलेजा होना कलेजा होना जया दातों तले उंगली दबाना यहां पर आज बताएं पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो अभिमान करना यहां पर C हो जाएगा अभिमान करना ठीक्एं चरों अगरा कोशन है कूप मंडूक होने का अर्थ बताईए कूप मंडूक होना कूप मंडूक होना 44 नमबर तो कूप मंडूक होने का मतलब होता है अत्यंत स्वीमित ग्यान होना जिसका जवाब सी है बिल्कु सही है मतलब कूप मंडूक मतलब ही हुआ जो कुए का मेड़क होता है वो एक limit area को ही जानता है वो सोचता है कि मैं तो दुनिया गूम लिया लेकिन कुए के बाहर जवाता है और किसी समुद्रिया किसी तालाब में किसी तालाब की बात कर लो अगर उसमें जाता है तुसे लगता है और यार दुनिया बहुत बड़ी है तो कुवे का मेड़क जो होता है उसको लगता है कि मिलकुल अत्यन्त है तो वही है कुप अंडुक होना अत्यन्त सीमित ग्यान होना अगला है गुड़ गोबर करना गुड़ गोबर करना महरेकार्थ और good-gover मतलब होता है बना बनाया काम बिगड़ गया बनाया काम बिगाड़ना अगला question है कि ना 3 ना 13 मतलब किसी काम का ना होना ठीके किसी काम का ना होना डी number ठीके अगला question आपका है अपने अपने पिंजरे आत्मकता किसकी है चली दोस्तों यहाँ पर हम लोग जो की कवियों से संबंदित यहाँ पर अप्टेस्टियों पर लगा लेंगे और जितने लोग यहाँ पर नए हैं सभी लोग वीडियो लाइक करिए भाई इतनी देर हो गया हला मारते मारते आप लोग वीडियो लाइक कर दीजिए सभी लोग लाइक कर दीजिए हम लोग फिर यहाँ पर आत्मकताओं से संबंदित यहाँ पर जानकारी देते हैं कहरा आपने अपने पिंजरे आत्मकता किसकी रचना है या किसकी करती है चली उन्चास का जवाब देना है और उन्चास का उप्सन राइट आपका जवाब यहाँ पर आपका बी हो जएगा मोहंदास नयमी सराय बी नमबर आपका से हो जएगा चली साथ यहों नेस कोश्चन है इद्दनमम रचना किसकी है इदनमम किसकी रचना है इदनमम रचना जो है किसकी है तो ये रचना है आपके जवाब यहाँ पर आपका D हो जाएगा मैत्री पुस्पा की ठीके मैत्री पुस्पा उप्सन D हो जाएगा अगला है रामधारी सिंग दिनकार को किस रचना पर ग्यानपीट प्रुषकार मिला था वेरिया एक कोशन आपका है एक क्यावन का जवाब यहाँ पर आपका C हो जागा जिसका जवाब C राए बिल्कुछ सही है और वर C चले साथी ओनेस कोशन दिया गया है कि इन में से हिंदी के किस साहितकार को ग्यानपीट पुरुषकार मिला हिंदी के किस साहितकार को ग्यानपीट पुरुषकार मिला था यहाँ पर बावन का उप्सन आपका जवाब हो जएगा साहित ग्यानपीट पुछा है ग्यानपीट पुरुषकार मिला था सुमित्र नंदन पंत को जिने प्रकतिका सुकमार की नाम से जाना आता है अगला है तार सब्तक के संपादक कहों थे तार सब्तक के संपादक चलो चली तार सब्तक के संपादक यहाँ पर हो जाएगा तिरपन को अप्शन B हो जाएगा अग्यें जी की है ठीक है यहाँ पर समपादर कौन थे अग्यें तिरपन को आपका यहाँ पर आपका हो जाएगा B नमबर अग्यें अगला कोशन है कि गीत फरोस के रचईता कौन है गीत फरोस के रचईता कौन है गीत फरोस के रचईता गीत फरोस के रचईता आपके हैं भावानी प्रसाद मिस्त्र अगला कोशन आपकर दिया गया है मदुसाला के रचईता कौन है मदुसाला के रचईता पूछा गया है मदुसाला के रचईता सबका जवाब बिल्कुत सही होना चाहिए तो ये जवाब हो जएगा हरिवन सराय बच्चन ओप्सन बी हो जएगा हरिवन सराय बच्चन नेस्ट कोचन दिया है आवारा मसीहा के लेखक कौन है आवारा मसीहा के यहाँ पर लेखक पूछा गया है आवारा मसीहा के लेखक आपके हो जाएंगे कौन तो आपका जवाब यहाँ पर आपका स्थी नंबर विश्णू प्रभाकर ठीके विश्णू प्रभाकर नेस्ट कोशन है कलम का सिपाही किस ने लिखी कलम का सिपाही किस ने लिखी कलम का सिपाही और कलम का सिपाही लिखी है अम्रत राय, option आपका view हो जाएगा अम्रत राय, next question रच्छा बंधन नाटक के रचीता कौन है रच्छा बंधन नाटक के रचीता एक दिन वीडियो में कोई राहुल कुमार थे वो sister को ढून रहे थे है ना, बोले थे हमें किसी बहन की जरूरत है किसी ने reply नहीं दिया बहन की नाम पर किसी ने reply नहीं दिया अधर के लिए दे रहे थे सायद चलिए रच्छा बंधन नाटक के रचीता पूछा गया है यहाँ पर 58 का जवाब हो जैगा आपका B नमबर यहाँ पर हरी करशन प्रेमी अगरा कोशन यहाँ पर दिया गया है कौन सा नाटक भारति नदुका नहीं है 59 59 का उप्सन आपका यहाँ पर जो भारत दुरुज़सा है अंधेनगरी है और चंद्रावरी नाटी का यह बी है लेकिन स्वण विहार नहीं है ठीके और अप्सन भी हो जाएगा अंजो दीदी के रचनाकार बताएए अंजो दीदी या अंजो दीदी है और इनके रचनाकार पूछा गया है और जवाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा सी नमबर उपेंद्रनाथ अस्क ठीके सी नमबर उपेंद्रनात हस्क चलिए जवाब देते रहे वाई आप लोग सुने मत जिया किये कि हम सुनाते चले आए इनमें से मोहन राकेस करती कौन सी है चलिए जवाब दिए एक साथ नमबर तो यहाँ पर राकेस की जो मोहन राकेस नी इनकी करती पूछा है और मोहन राकेस की जो करती है वो लहरों के राजा हंस यह नमबर आपको होजएगा लहरों के राजा हंस अगला है दूसरी परंपरा की खोज नामक करती की लेखा कौन है दूसरी परंपरा की खोज नामक करती के लेखा कौन है बासर का जवाब अगर आपको मज़ा आरा हो टेस लगाने में तो एक बार दिल खुल कर वीडियो लाइक करिए, सेयर भी करिए चलिए 62 का जवाब यहाँ पर आपका यह नमबर हो जएगा नामवर सिंग दूसरी परंपरा खुच की जो करती के लेखाक है वो आपके नामवर सिंग थे नेक्स कोशन दिया गया है कि बिहारी रतनाकर के रचीता कौन है बिहारी रतनाकर दिख सकते हैं पूरा को पूरा है बिहारी रतनाकर के रचीता कौन है तो बिहारी रतनाकर के रचीता यहाँ पर जवाब हो जएगा आपका A number हर्यों सराय बच्चन यहां पर कभी आपने गौर किया है कि बच्चन में सिंगल इन्वेटेट कामा तोल लगा है क्योंकि यह उनका उपनाम है और जिनका भी उपनाम होता है वो सिंगल इन्वेटेट कामा में ही मिलेंगे आपको चलि अगला कोशन दिया गया है कि तुम चंदन हम पानी किसकी करती है तुम चंदन हम पानी चलो जवाब दो यह विद्या निवास मिस्त्र की है option B हो जाएगा विद्या निवास मिस्त्र माटी की मूर्तें माटी की मूर्तें यह जो आपकी करती है यह आपकी किसकी है तो माटी की मूर्ति है राम रच्वेनी पूरी की option B हो जाएगा राम रच्वेनी पूरी अगला है प्रेम 25 कहानी संग्रा के रचना कार प्रेम 25 प्रेम 25 के यहाँ पर जो कहानी संग्राकार है वो आपकी कौन है तो आपकी प्रेम चंत नेस कोशन है कि ज्यान पीट पुरुषकार की छेत्र में स्थेष्ट कारे के लिए दिया जाता है ज्यान पीट पुरुषकार और ज्यान पीट पुरुषकार आपका होता है साहित की छेत्र के लिए दियाता है याद रखेगा डिनमबर अगला है प्रेम सागर के लिखा कौन है प्रेम सागर चलिए प्रेम सागर आपके लल्लू डाल प्रेम सागर लल्लू है प्रेम है लल्लू डाल प्रेम सागर अगला है तुलसी दास ने अपने रचनाव में किसका वर्डन किया है तो जवाब हो जाएगा यहाँ पर आपके राम का थीके तुलसी दास भगवान राम के अनन्ने भक्त थे भी नम्बर आपका हो जाएगा अगला कोशन है कि त्याग पत्र जो कि एक उपन्यास है इसकी रचना किस ने किया है त्याग पत्र जो रचना है उपन्यास है और इसकी रचना जो किया है वो आपके किस ने किया है option B हो जगा जैनेंद कुमार B number अगला ग्यानपीट पुरुषकार दिया जाता है तो देख सकते हैं ग्यानपीट पुरुषकार जो दिया जाता है वो किसके लिए दिया जाता है तो भारती भासा में साहित्तिकारों के रचनात्मक लिखाने तो भारती भासा में साहित्तिकारों के लिए रचनात्मक लिखान भाव विलास के रचयता कौन थे भाव विलास के रचयता भाव विलास के जो रचयता थे वह के थे देव ठीके देव जी अपस्टनाप का यह हो जेगा अगला कोछन है एक कंठ बिस पाई किसकी रचना है एक कंठ भी स्पाई एक कंठ भी स्पाई यह जवाब हो जएगा आपका भी नमबर यह दुस्यंत जी का नातक है ठीके दुस्यंत जी के रचना है अगला है कुकुरमुत्ता की रचलिता कौन है कुकुरमुत्ता भी पूछा गया थे एक जाम में कुकुरमुत्ता के रचलिता 75 नमबर और यह है निराला पंत जी निराला उप्सन आपका B हो जाएगा अगला है इनमें से निराला जी की कविता कौन सी है चले निराला जी किया पर पूछा गया है यहाँ पर 76 का जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा B नमबर इनमें से निराला जी की कविता है आपकी तुलसी दास याद रखें कोश्चन रट लीजेगा निराला जी की कविता कौन सी है तुलसी दास है ठीक है ये कोश्चन आपका कंफ्यूज कर सकता है अगला राम की सक्ति पूजा किसकी करती है राम की सक्ति पूजा राम की सक्ति पूजा ये भी आपके निराला जी की है अगला कोश्चन अपका है कैराप से अंधायूग किसकी करती है अंधायूग किसकी करती है अंधायूग अंधायूग किसकी है तो धर्म वीर भारती की है ओप्षन भी हो जाएगा धर्म इर भार्ति निसकोशन है कोशन आपसे पूछा गया यहां पर कि नील देवी नाटक के रचईता का नाम बताई भाई नील देवी नाटक के रचईता का नाम यहां पर पूछा गया है और जवाब यहां पर आपका सही हो जाएगा option A भारते इन दुहर इस चंद ठीक है पुनर जन्म यह आपका जो सही हो जाएगा कौन सा हो जाएगा तो पुनर जन्म option right आपके यापर सही हो जाएगा आपका ए नमबर पुनर जन्म हो जाएगा याद रखे विसर्ग संदी का आपका यह है और विसर्ग संदी में जो रा होता है रा को हटा दीजिए और विसर्ग लगा के आप अंसर दे सकते हैं तो आपका रा हट जाएगा विसर्ग लग जाएगा इस प्रकास से उपसन आपका ए हो जाएगा जिसका जवाब ए आया है वो सब लोग यहाँ पर कमेंट जरू करें चले निस कोशन दिया गया है कि महर्सी सब्द में कौन सी संदी है महर्सी सब्द में कौन सी संदी है महर्सी अगर हम लोग इसी तोड़ते हैं तो बनेगा आपका क्या महाधन रिसी क्या बनेगा महाधन रिसी बनेगा अब यहाँ पर संदी कैसे पैचानेंगे तो यहाँ पर देखिए बड़ा है और यहाँ पर आपका रिसी है दोनों को मिलाने से अर बनता है और जो अर होता है वो आपको मिलता है गुर्ड संदी में ठीके तो यह जो आपकी संदी है कि संदी की है option right आप के आपर see हो जाएगा good संदी हो जाएगा ठीके good संदी अगरा question है उल्लास का संदी विछेद बताईए उल्लास और याद रखेगा जो double ला है इस एक लाकोता में बदल दीजिए और सीधा जो सब्द लिखा है उसे लिख दीजिए यहाँ पर बन जाएगा उत धनलास जो कि option right आपके यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका d number हो जाएगा उत धनलास आपके बेंजन संदी में याद रखेगा जहाँ पर भी double आपको ला मिल जाए तो एक लाकोता में चेंज़ कर देना है लगा दो ठीके और सिधा जोड के अंसर दे दो यहाँ पर आपको बिसर्ग दिया गया है इस बिसर्ग को हटा दो और ओ लगा कर सिधा जोड दो तो यहाँ पर बनेगा क्या यह सोधा बनेगा जो कि option right आपके यहाँ पर भी हो जाएगा हर एक point को बार एकी समझिए पूरा test लगाते लगाते याद रखेगा पूरा का पूरा यहाँ पर संद्विछेद कंपलीट हो जाएगा थोड़ा boring जरूर लगेगा लेकिन याद रखेगे पूरा का पूरा topic आज कंपलीट होगा चलिए एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए चलिए यहाँ पर दिया है अच्छोंधी का संद्विछेद बताईए अच्छोंधी का संद्विछेद और अच्छोंधी यहाँ पर एक point याद रखेगा कि जो गुण संदी होता है ट्रीक आपको बता रहे है यहाँ पर ट्रीक है ट्रीक क्या पैचाने कि गुण संदी में जो आपकी मात्रा होती है वो आपकी A होती है और आपकी क्या होती है ओ होती है ठीके यह मात्रा आपको बीच में आती है ठीके और जो आपकी ब्रद्धी संदी होती है उसमें मातर आपकी I होती है और आपका O होता है अब यहाँ पर देखिए बीच में जो मातरा है वापकी कौन सी है O की मातरा है O की मातरा है इसका मतलब यह कौन सा होगा ब्रद्धी संद होगा और ब्रद्धी संदी तो हो गया, इसकी पहँचान क्या हो गया, कि O की मात्रा, इसका मतलब ये ब्रद्धी संदी है, और इसका जो जबाब हो जाएगा, वो आपको हो जाएगा या पर B नमबर अच्छदन ओर्धी बनेगा, ठीक है, B नमबर आपका सही हो जाएगा, तो ये ट्रिक आप की रहे, कि गुण संदी में क्या पहँचान होती है, एकी मात्रा और आखी O की मात्रा, और ब्रद्धी संदी की पहँचान होती है, I की मात्रा, O की मात्रा, जहां भी कभी बीच सब्दों में, ठीक है, जिस प्रकार इसमें लगा है, अगर ऐसे सब्द मिलते हैं तो आप तुरंट पहचान कर लेंगे अभी याओर बताएंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा अगला है इत्यादी सब्द में कौन सी संदी है इत्यादी तो ये बनेगा इति-धन-आदी क्या बनेगा इति-धन-आदी बनेगा और जहाँ भी कभी आधा सब्द लगा हो जैसे कि या, रा, हुआ, ठीके ला, इनमें अगर कोई आधा सब्द लगा हुआ है तो हंडिट पर्सेंट वो जो आपका संधी बनेगा रा, याण संधी बनेगा क्या बनेगा? याण संधी बनेगा आपका यण संधी option आपका ए हो जाएगा ठीके च्छाव वर्ण किसके योग से बना हुआ है यह हमने आपको बताया था वर्ण माला में तो च्छाव जो बनता है का धन्सा की योग से बनता है option आपका ए हो जाएगा अगला question दिया गया है गुढा केस के संधी विछेद अब यहां पर देखीजिए हमने बताया था कि एक जहां मात्रा होगी वहां पर आपका क्या होगा गुण संधी होगा अब यह तो पता चल लगया कि रूल क्या है यहां पर इसका जो तोड़ेंगे तो बनेगा गुडा का धन इस बनेगा ये वाला बढ़ा आ और आपका बढ़ी ठीके तो इस प्रकार से A बनता है और A जो होता है वो आपकी गुण संदी में होता है याद रखिएगा ठीके अगला कोशन है निर्गुड का संदी विछेद होगा निर्गूड का संद्विछेद देखो और यहाँ पर रा उड़ा है रा को हटाइए विसर्ग लगाइए अर्थात यहाँ पर बनेगा नी धन गुण बनेगा जो कि आप सन रैट आप के यहाँ पर C है C है ना बिल्कुल ईजी हो जाएगा पूरा टेस्ट लगाइए जो बच्चे कमजोर हैं वो लोग पूरा टेस्ट जरूर लगाइएगा जिनको आता है हीरो गीरी करते हों कि हमको संदी आती हम पहँचान कर लेंगे तो उनकी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो बच्चे कमजोर हैं वो जरूर फोकस करिए बातों पर मत रहिए किस सब्द में गुर्ण संदी है अब देख लीजे गुर्ण संदी पूछा है और गुर्ण संदी में क्या होता है एक ही मातरा होती है एकी मात्रा होती है और यहाँ पर देख सकते हैं कि गुर संदी किसमे है आपके भारतिय इंद में क्योंकि मात्रा का है ए है इस प्रकार से बी नमबर आपका हो जाएगा समझ में आ गया चलिए अगला है जगनाथ किस संदी का उदारान है जगनाथ यहाँ पर ना को हटाओ आ इसको बनेंगे तो तोड़ेंगे तो क्या बनेगा जगत धनाथ बनेगा ओके अगला कोशन है पवन का संधिविच्षेद बताइए पवन का संधिविच्षेद फटा फटा नसा दीजी भाई पवन का संधिविच्षेद क्या बनेगा तो यहां पर बनेगा पोधन अन बनेग तो यहाँ पर देश सकते हैं कि O जब होता है और O प्लस A होता है या एक सिम्पल सा एक ट्रिक समझ लीजिये कि जब कोई साधारन वर्ड लिखा हो बिना मात्राओं का तो वो आयाधी संदी होता है ठीके क्या होता है अयाधी संदी होता है यहाँ पर जब तीन अच्छारों का कोई भी नाम लिखा हो मात्रा ना लिखी हो तो ये 99% चांस होगे कि वो आयादी संदी होगा अब यहाँ पर जो पवन है ये पवन तोड़ा गया तो बनेगा पोधन अन अर्थात पवन बन जाएगा यही पर अगर देखा जाए कि यह लिखा हुआ है पोधन अन अर्थात बनेगा पावन बनेगा ठीक है पावन बनेगा तो यहाँ पर पूछा था पवन का और पवन का हो जाएगा पोधन अन और यह आपकी है आयादी संदी यह ट्रीक आपकी हो गई, कि तीन अच्छर का नाम हो, बिना मातरा का हो, वो आपका 99% होगा अयादी संधी, समझ में आग pra न, तीनो संधी कंपलीट होई, चले यहाँ पदिया है ब्याप्ति में संधी बताइए, ब्याप्ति में संधी, और ब्याप्ति में जो संधी होगी, विधन आप्त बनेगा और इस प्रकास से यह आपकी गुण संदी है यह आपर ट्रीक देखो फालो कर रही थी कि नहीं ए श्वरी यह आपर यह अंड संदी है यह के साथ आदा अच्छर है तो आपका हो गया सी नमबर महाधन उदय महाधन उदय बनेगा क्या आपका महोदय ब जोगा एक बात जोर से सभी लोग वीडियो लाइक करिए हमको भी मज़ा आने लगए चलिए सद भावना का संद्विच्चेद सद भावना सत धन भावना अथा तिर ब्यंजन संदी में एक रूल होता है कि ता था दा अर्था ता का परिवर्तन दा में होता है ती यहाँ प संद्विचेद और ये जो आपका है ये है ये बनेगा ब्रच धन चाया बनेगा याद रखेगा इसका जवाब कड़ी हो जएगा ब्रच धन चाया बनेगा अब ये संदी जो आपकी है बेंजन संदी है याद रखेगा बेंजन संदी है बेंजन संदी में जहां भी आपका च् करना हुँ, तो चा को हटा दीजे, सीधा सीधा उसको लिख दीजे, ब्रच धन च्छाया, यह बेंजन संदी का एक ट्रिक यह कहस सीकते रोल होता है, ये लिएस खो Artson है, भानुदय सब्द का संद्विच्छीद भानुदय का भानुदय सब्द है तो यहां पर इसे पहले तोड़ो जब इसे तोड़ेंगे तो आपका बनेगा भानुधन उदय यहां पर भानुधन उदय कौन सा यह बाला छोटाऊ प्लस छोटाऊ बराबर बड़ाऊ और छोटाऊ और बराब कौन सा संद्वी छेद आपका याँ पर सही है अठारा नंबर और अठारा का याँ पर सही हो जएगा परमधन आत्मा याँ पर ए नंबर हो जएगा छोटा बड़ा बराबर बड़ा और ये रूल जो आपका होता है ये भी होता है दीर्ग संदी का ठीके चलिए next question दिया गया है आपर घुरदोर का सही संद्वी छेद यहाँ पर बताईए घुरदोर का सही संद्वी छेद बताईए घुरदोर चलिए घुरदोर का यहाँ पर बताना है और घुरदोर का जो संद्वी छेद बनेगा क्या बनेगा तो यहाँ पर option आपका हो जाएगा घोड़ा दोड़ जा बनेगा घोड़ा दोड़ बनेगा अब यहाँ पर देखो बड़ा आ है यहाँ पर आपके क्या है औ है यह जो आपका rule होता है बड़ा आ के साथ औ हो वो आपको मिलेगा किसमें आपके ब्रधी संदिवी मिलेगा तो अगला कोर्शन याप पर दिया गया है कि महोदय का संदवी छेद, अभी कोर्शन आप कहा था महोदय, हमने तरह था कि O की मात्रा हो, और जहां O की मात्रा हो, वहां गुर्ण संदी है, तो पहेंचान आपकी हो गई, यह गुर्ण संदी है, तो सही जवाब क्या हो जाएगा, 42 मै ना को हटाईए आदात लगाईए तत धन मै बनेगा 43 को उप्षन राइट आपके यहाँ पर हो जाएगा तत धन मै उप्षन आपके यहाँ पर सी हो जाएगा ठीके थोड़ा समयनत आप कर लीजेगा यकीन करिएगा कि संद्विछित में दिक्कत नहीं होगी एक बार अपन मनोबल डाउन हो जाता है चलिए उत्धरण का संद्विछित बताईए उत्धरण का संद्विछित तो बनेगा क्या उत्धरण धरण धाका परिवरतन तामे और यह बनेगा उत्धरण धरण ओप्षन आपके यहाँ पर सी हो जाएगा उत्धरण हरण हो जाएगा ठीके उत तो यहां पर बच्चों को doubt यह हुआ कि सर ने बताया ओकी मातरा और ओकी मातरा होती है गुर्ण संदी में अब इसको पहले तोड़ो तोड़ोगे कैसे इसको क्या तोड़ोगे इसको तेजो धन मैं लिखोगे तो ओ धन मा ओ धन आ यह कहीं आपको रूल मिलता है यह रूल आपको स्वर्व संदी में नहीं मिलेगा जब रूल में यह स्वर्व संदी में नहीं मिलेगा तो यह आपको बिसार्ग में मिलेगा तो इस प्रकास से बनेगा आपका क्या तेजा धन मैं बनेगा यह समझ में आ गिया ना चलिए राकेस का सई संद्विच्षेद बताईए राकेस राकेस का संद्विच्षेद बनेगा राका धन इस तोड़ने में क्या बनेगा राका धन इस अब राका धन इस है आथात यहाँ पर एक ही मात्रा है और जब एक ही मात्रा होगी तो क्या होगी दोस्तों गुण संदी होगी तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा उक्षन आपका D अब आपको यहाँ पर संद विच्छी थोड़ी से आपको सरल जरूर लगी होगी चलिए नीरोग में प्रियुक्त संदी का नाम बताईए नीरोग तो याद रखें नीरोग जो नीरोग होता है याद रखें नीरोग इसी प्रिकास है लिखते हैं बहुत लोग निरोग लिख देते हैं निरोग छोटी नि लगा देते हैं वो गलत होता है शुद्ध यही होता है और नि को हटाईए यहाँ पर ठीके बनेगा निह धन रोग निह धन रोग बनेगा इस प्रकार से निह बिसर्ग धन रोग ये आपका बिसर्ग संदी है option आपके याँपर C हो जाएगा ठीके निर्जन में प्रियुक्त संदी बताईए निर्जन का जवाब आपको देना है याँपर निर्जन रा लगा हुआ है रा को हटाईए याँपर लिखिए निहीं बिसर्ग लिखिए और यहाँ पर जन हो जाएगा तो बन गया है विसर के संदी जो की option आपका C हो जाएगा next question दिया है वाता नुकूल का सही संद विच्छेद बताएगे वाता नुकूल का सही संद विच्छेद 49 नमबर तो वाता नुकूल ये बनेगा आपका कौन सा वात वाता नुकूल ए नमबर ए नमबर आपका हो जाएगा वात धना नुकूल तो यहाँ पर छोटा और छोटा बराबर बड़ा तो बनेगा वाता नुकूल ठीके यहाँ पर छोटा और यहाँ छोटा दोनों की मिलाएगे बड़ा तो ये जो रूल होता है चोटा प्लस चोटा बरबर बड़ा यह आपको होता है दीर के संदी में ठीके उसे भी चोटा प्लस चोटा तो बड़ा हो जाएगा बर्था दीगर हो जाएगा और सन आपका ए हो जाएगा अगला कोशन है ब्रह्माश्त का सही संद्विछेद बताइए ब्रह्माश्त का सही स संद्विच्छेद 51 का जवाब यहां पर आपका हो जाएगा उत्धन स्वास यहां पर देखिए च्छा के पहले च्छा है तो यहां पर हटाया और ता लिखेंगे और बन जाएगा यह एक रूल यह भी होता है कि इस च्छा को हटाएए और स्वास्षा आपका लिख जाता है भन जाता है तो हटना पड़ाएगा रूल होते है आपके प्रति उत्तर का ये याँपर प्रतिधन उत्तर, छोटी यी धन, आपका हो जाएगा, चोटा हूँ, जो कि आपको काम मिलेगा, येंट संधी मिलेगा, ऑप्सन आपके यहाँपर भी हो जाएगा, ठीके, अगला कोशन दिया गहा, यहाँपर नमस्ते का सहीं संधी विच्छीत बताईगे, नम लगा हुआ है तिसे हटा कर विसर्ग लिख दीजी ये चार रूल तो आपको यहीं पर पता चल गया तो यहाँ पर सा को हटाईए विसर्ग लगाईए प्लस करके यहाँ पर जोड़ दीए यहाँ पर आपका बनेगा नमाधन ते नमाधन ते बनेगा सा को हटाईए विसर्ग आपको हो जाएगा बी नमबर यहाँ पर 54 का option right आपका हो जाएगा स्वरी ए नमबर समधन तोस बनेगा समधन तोस हो जाएगा ठीके यहाँ पर आधा होगा ना इस कारण से अगला question दिया है कि उज्वल का सही संद्विछेद उज्वल डवल जा है जाग एक हटेगा ता एक रूल होता है जागा तामे परिवर्तन तो यहाँ पर आपका जवाब क्या होगा उत्धन ज्वल ओप्सन आपका होजएगा बी नमबर ठीके मजा आरा है सभी को जरूर विश्वा मित्र का सही संद्विछेद विश्वा मित्र का सही संद्विछेद विश्वा मित्र यहाँ होगा विश्वधन अमित्र यहाँ होगा विश्वधन अमित्र बनेगा यहाँ पर देखो छोटा है यहाँ पर आपका छोटा है छोटा और छोटा आप मिलकर बनता है बड़ा जो कि आपको होता है दीर के संदी में तो यह आपका है दीर के संदी आगला कोश्चन है संगम का सही संद विच्छेद बताईए संगम का सही संद विच्छेद और संगम का होता है संधन गम जो कि आपसन आपका होजेगा बी नंबर ठीक है बी नंबर आगला कोश्च ये जो आपकी संदी है वो आपकी हो जाएगी यर्ण संदी वा में आधा की मात्र आधा है की नहीं वा के साथ आधा है तो यर्ण संदी हो जाएगी जो हमने बताया है या रा हुआ इनमें अगर कोई भी आधा सब्द लगा हुआ है तो 100% वो आपकी यर्ण संधी होगी ये रट लीजिएगा गोल कर गोल संधी में बताया था कि एकी मातर और ओकी मातर अगर बीच में मिल जाए तो ठीके ना समझे में आ रहा है न कुछ चलिए यहाँ पर नेश कोशन दिया गया है क्या दिया गया है भानूदय में प्रियुक्त संधी बताये अब यहाँ पर देखो बड़ा उदिया है बड़ा उदिया है और बड़ा उजो आपको मिलता है वो आपको कहाँ पर मिलता है दीर के संधी मिलता है कैसे भानूदय के टोरोगे तो तूटेगा क्या तूटेगा बनेगा भान धन उदय भान धन उदय छोटाऊ और छोटाऊ दोनों मिलकर बनेगा बड़ाऊ और बड़ाऊ वाला यह जो रूल होता है यह आपको होता है आपके किसमे किसमे होता है आपके दीर के संदी में होता है तो यहाँ पर आपका जवाब क्या हो चलिए इसका जवाब सभी लोग दीजिएगा सूरी उदय सूरी उदय कौन सी संदी है बिल्कुल पहचान करें बिल्कुल से अलग से दिख रहा है सूरी उदय ओकी मात्रा देखो लगा हुआ है ओकी मात्रा और ओकी मात्रा होती है किसमें आपकी गुन संदी में होती है इसे अगर तोड़ते हैं तो बनेगा आपका सूर्य धन उदय क्या बनेगा सूर्य धन उदय बनेगा ठीक है ओकी मात्रा निकलाई और ओकी मात्रा होती है गुन संदी में देखो बिल्कुल इजी ट्रिक्स है आपके लिए, बिल्कुल पहचान है, बिल्कुल पहचान कर सकते हैं, मरा आदमी होगा, वो भी उटकर बता देगा कि नी कौन सी संदी है, चलो हरी चंद में प्रियुक्त संदी का बताए, हरी चंद, और हरी चंद में बनेगा हरी धन चंद, यादे रखे, यह जो आपकी भिस वुद चारण में प्रियुक्त संदी का नाम बताएं, उत्धन चारण क्या बनेगा, उत्धन चारण बनेगा, अर्थात, यहाँ पर यह संदी आपकी बनेगी, काउसी, ब्यंजन संदी, ठीक है, थोड़ा सा आप, हम लोग फास्ट होते हैं, उलेक का संद्ध विछेद अगला कुर्शन है अत्याचार का संद विछेद अत्याचार इसका जवाब आप दीजी क्योंकि इसमें ट्रिक फालो हो रही है और ट्रिक कौन सी फालो हो रही है यन संदी वाली अत्यधन आचार यहाँ पर देख सकते हैं यह के साथ आधा लगा हुआ है तो यह तो पता चले है कौन सा अत्यधन आचार अत्याचार ठीके अत्यधन आचार अत्याचार जो कि आप्सन आपको दीख रहा है कौन सा डी नंबर अत्यधन आचार ओके अगला है दिगंबर का सई संद विछे दिगंबर गा का परिवर्तन का में हो जाता है डेंजन संदी में क्या हो एक रू सई संद्विच्षेद उडएनम उडएनम का जोन संद्विच्षेद हो जाएगा तो बनेगा क्या यहाँ पर डवलडा है देखिएगा डवलडा में एक डा हट जाएगा और ता लगेगा तो उत धन डएनम option आपका ए हो जाएगा तीके बेंजन संद्विकार में संद्विच्षेद बताए निर विकार निर विकार में भी आपको पहचान के लिए एक point दे दिया गया है क्या आप point दिया है यहाँ पर रा हटा दीजे यह जो रा हटा लगा है इसे हटाईए विसर्ग लगेगा ने धन में प्रिक्त संदी बताएए सत्यागरा सत्यागरा में संदी आपकी क्या हो जाएगी सत्यधन आगरा क्या बनेगा सत्यधन आगरा और सत्यधन आगरा जो होती है आपकी यहाँ पर दीर गसंदी हो जाएगी तेकि दीर गसंदी हो जाएगी option आपका A हो जाएगा नेश कोश्चन है स्रवान का सही संद्विच्षेद स्रवान का सही संद्विच्षेद पूछा गया आपसे यहाँ पर स्रवान स्रवान का सही संद्विच्षेद क्या बनता है स्रवान का बनेगा यहाँ पर स्रोधन अन श्रोधन अन बनेगा श्रोधन अन बनेगा और औ पलस आ यह जो आपको देखने को मिलेगा यह आयादी संदि में मिलेगा ठीके? अगला speakers दिया है काब वियो में का सही संदिमी छेद बताई यह काब वियो में काब वियो में 70 नमबर एक trick फालो हो रही है पैचान कर सकते हैं कि ये कौन सी संदी है तो ये गुण संदी है काब बियो में और यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा काब बिधन उर्मी काब बिधन उर्मी हो जाएगा option आपका B हो जाएगा निश कोशन दिया है सत्य धन आगरा सत्य धन आगरा जो कि अभी हमने आप बता भी दिया था डे नमबर हो जाएगा सत्य धन आगरा अगला है दो वर्डों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं तो बिल्कुल संपल है कि दो वर्ड दो वर्डों के विकार से होने वाले जोब की होती संधी और दो सब्दों के होने वाले विकार से समास बनता है सब्दों अगर होगा तो समास और वर्ड होगा तो संधी अगला कोर्शन दिया गया है आपर संधी कितने प्रकार के होते हैं संदि कितने प्रकार के होते हैं सभी लोग बताईए हो Stephen अब यहांपर आप्सें दिया है 1, 2, 5, 4 तो भीया, आप उप्रोस क्या यहांपर संदि होती है तीन प्रकार की इस प्रकार से आफ यह कोर्शन आपका गलत है दैयानंद में प्रियुक्त संदि बताइए दैयानंद और दैयानंद अर्थात इसे तोडेंगे बनेगा दैयाधन अनन्द अर्थात यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा अबई नंबर दीर्ग संदी है दैयानंद दैया धन आननंद बड़ा और बड़ा और ब commer बरावर लागोशन दिया गया है यहां पर कि कपीश में प्रियुक्त संधी का नाम बताइए कपीश में प्रियुक्त संधी क्या हो जाएगी 75 नमबर कपीश तो इसे अगर हम कपीश को तोड़ेंगे तो बनेगा कपीधन इस कपीधन इस अर्था आतों छोटी और बड़ी बरावर म水्कोचर नहैं कि कपीश सथ शलीर हाँ इसद्र हम सदेव में प्रियुक्त संधी का नाम बताइइ ड में संधी बता रिए स्दा झएंसा यह सदा धनन इस वनता है 76 जवाब हो जाएगा आपको को हमसा है और आक विफार संधैन की मात्र सदायों सदायो में यहाँपर 76 नंबर में क्या रहे थे यहांपर देखिए आपकी क्या होना चाहिए ब्रधिसंदी होना चाहिए गलत आपका था ठीक्याँ यहाँपर सदायों आय की मात्रा और आय की मात्रा होती ब्रद्धी संदी में है ना दो ब्रद्धी संदी यहां पर देख सकते हैं कि कोई आप्शन में है नहीं है तो यहां कर सकते हैं कि इसमें से जो आप्शन लिखा गया यहां पर कौन सा बी तो बी नहीं यहां पर डी होना चाहिए इन में से क कौन स्वरसंदी का उधारण है स्वरसंदी का उधारण स्वरसंदी स्वरसंदी के पांच प्रकार होते हैं होते हैं पांच प्रकार से तो यहां पर देखे डी नंबर जो आपका दिया है डी नंबर पावन पावन में आपकी कौन सी थी आयादी संदी थी थी ना मनोहर में मतल गादेना कि ओकी मात्रा है या बनेगा मनाह धनहारी ये विशर्ग संदी है याद रखेगा अगला निम्निकित में से कौन सा सब्द ब्रद्धी संदी का उधारण नहीं है तो ब्रद्धी संदी का उधारण कौन सा नहीं है नहीं सब्द दिया है ब्रद्धी संदी में आभी ह मात्रा और ओकी मात्रा लेकिन एकी मात्रा जो होती हो किसमें होती है ये गुर्ण संद्धी में होती है तो सी नमबर ये ब्रद्धी संद्ध का उत्वारण नहीं है ठीके अगला है कि महोश्न का सही संद्विचेद महोश्न का सही संद्विचेद पूछा गया है और महोश्न क का संद्विच्ेद महाधन उस्ण होता है ही के अगला कोश्चन है आसिरवाद का सही संध्विच्चेद बताईए आसिरवाद आसिरवाद का संद्विच्चेद बनेगा वह आपका बनेगा क्या आसी वाद बनेगा ठीक है बी नमबर अगला कोशन है आपर है कि महेश का संद्विचेद एकी मात्रा गुर्ण संदी सीधा सीधा अब जल्दी से आपर टेस्ट को सॉल करते हैं महाधन इस महेश जो कि आपका सही जवाब हो जेगा आपका गुर्ण संदी आपका संद्विचेद अगला है अमनमय का सही संद्विचेद तो अनमय का सही संद्विचेद क्या बनेगा आनुधन ययी यहापर देख सकते हैं यह आपर चलिए धन्यवाद